हेलो एवरीवन, कैसे हो सभी? आई होप सभी अच्छे होंगे। आ, देखो अपने नेक्स्ट अपने डिस्कस करने वाले हैं मैकेनिक्स, अपने डिस्कस कर रहे थे iit jam physics के लिए, और इसमें हमने काफ़ी टॉपिक डिस्कस कर लिए थे। नेक्स्ट टॉपिक अपने डिस्कस करेंगे fluiddynamics, ठीक है। एक टॉपिक और है rigid body dynamics and moment of inertia, ठीक है, वो अपने एक वीडियो में कर लेंगे पूरा। बस ये दो टॉपिक है तुम्हारे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जहाँ से क्वेश्चन डेफिनेटली तुम्हें देखने को मिलेंगे। उसकी कंप्लीट कॉन्सेप्ट, कंप्लीट थ्योरी और पीवाईक्यू क्वेश्चन अपने डिस्कस करेंगे, ठीक है। fluiddynamics देखो, fluiddynamics में से एक क्वेश्चन डेफिनेटली बनता है एग्जाम में, हर साल एक क्वेश्चन बनता ही बनता है और इजी क्वेश्चन होता है। यदि तुमने ये जितना मैं करवा रहा हूँ, जितनी भी मैंने थ्योरी बीस पच्चीस मिनट में आई थिंक मेरे हिसाब से ज़्यादा टाइम लग सकता है, तीस चालीस मिनट में थ्योरी कंप्लीट हो जाएगी इसकी, fluiddynamics की पूरी थ्योरी जितना तुम्हारे सिलेबस में मेंशन है, ठीक है। फॉर्मूले लिखवाऊंगा, कॉन्सेप्ट समझाऊंगा इंपॉर्टेंट, और उसके बाद में अपने इसके क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, पीवाईक्यू क्वेश्चन जो भी है, ठीक है। fluiddynamics, fluiddynamics, ठीक है। fluiddynamics में बेसिकली अपने क्या डिस्कस करेंगे, जो लिक्विड है या फ्लूइड है उसके मोशन को डिस्कस करेंगे, उसके डायनेमिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे। जो सबसे पहला यहाँ पे लॉ आता है हमारे पास में, जो सबसे पहला टॉपिक है that is pascal law, ठीक है। pascallaw, pascallaw देखो क्या कहता है हमें। pascallaw ये कहता है कि किसी भी लिक्विड के अंदर, किसी भी, कोई भी हमारे पास में द्रव है, कोई भी हमारे पास में लिक्विड है, उसमें जो प्रेशर होगा किसी पॉइंट पर, जो प्रेशर होगा वो सेम होगा उसके लेवल में जितने भी पॉइंट है, मतलब सेम हाइट पे या सेम डेप्थ पे जो पॉइंट्स है उन पे सेम प्रेशर होगा। बस इतना सा तुम्हें याद रखना है पास्कल्स लॉ में। ये मान लो लिक्विड हमने फिल किया हुआ है, समझने की कोशिश करना, दिस इज लिक्विड, ठीक है, कंटेनर के अंदर ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है और ये सी पॉइंट है। ये सेम हाइट पे और सेम डेप्थ पे है, ठीक है, या सेम डेप्थ पे मान लो, तो इन पॉइंट्स पे ए बी सी, इन पॉइंट्स पे जो प्रेशर होगा वो सेम होगा। इसे अपने कहेंगे Pascal's law. Pressure in fluid at rest in से, pressure in fluid at a given point is same at all the point which are at same height. Same height पे जो पॉइंट्स है उन पे जो प्रेशर होगा वो सेम होगा। इसकी एक एप्लीकेशन है, वो है variation of pressure with depth. यदि अपने डेप्थ पे जाते जाएं, एक पॉइंट हमने ए पॉइंट ले लिया और अपने कुछ हाइट नीचे चले गए, तो दो पॉइंट के बीच का प्रेशर डिफरेंस कितना होगा, ठीक है, ये इसकी एप्लीकेशन है। ये एक पॉइंट याद रखना है तुम्हें, variation of pressure विद डेप्थ। यदि हम नीचे चले गए थोड़ा, ठीक है, थोड़ा अंदर चले, जो कंटेनर है उसके थोड़ा सा अंदर चले गए, ये मान लो हमारे पास में लिक्विड है, ठीक है, ये इसमें हमने लिक्विड भर दिया और ये ए पॉइंट मान लिया हमने ना, ए पॉइंट हमारा, और अपने इसके थोड़ा सा नीचे चले गए बी पॉइंट पे, और ये जो हमारे पास में डिस्टेंस है वो ले लिए हमने, इस इधर ये जो डिफरेंस है वो एच है, ये P1 pressure है यहाँ, यहाँ P2 pressure है, तो नीचे जाएंगे तो ऑब्वियसली प्रेशर की वैल्यू है वो इंक्रीज होगी, ठीक है। तो जो P2 की वैल्यू होगी वो होगी P1 plus P2 equal to P1 plus rho g H. ये फॉर्मूला तुम्हें याद रखना है। Rho is the density of water, G is the gravity, और एच है हमारे पास में इन दोनों पॉइंट के बीच की डिस्टेंस। यदि जो पी ए पॉइंट है उसको अपने सरफेस पे ले लें तो वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर हो जाएगा P two equal to P A plus rho g H, ठीक है, और एच उसकी डेप्थ हो जाएगी। यदि अपने इस पॉइंट ए को अपने यहाँ ले लें और ये पूरी एच डेप्थ हो जाएगी हमारे पास में, बी पॉइंट पे जो प्रेशर होगा वो ये होगा, तो P two minus P A equal to rho g H. ये फॉर्मूला भी तुम्हें एक याद रखना, मोस्ट इंपोर्टेंट फॉर्मूला है। क्लियर है? प्रेशर की यूनिट की बात करें, different different unit of pressure, ठीक है, ये याद रख लो, कोई दिक्कत नहीं है, इतना तो याद हो जाएगा, ठीक है। यूनिट्स की बात करें प्रेशर के डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स क्या होगी हमारे पास में। वैसे तो प्रेशर को अपने न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में मेजर करते हैं, जो हमारे एक्चुअल यूनिट है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, और इसको पास्कल में भी अपने मेजर करते हैं। और एक पास्कल होता है हमारे पास में, सॉरी, वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है हमारे पास में, वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होता है वो होता है one point zero one three into ten to power five pascal. तो एक पास्कल निकाल सकते हो कितने एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा, ठीक है। और इसको अपने ये भी लिख सकते हैं 76 सेंटीमीटर ऑफ मरकरी। मरकरी का जो एक कॉलम होगा जिसकी हाइट 76 सेंटीमीटर होगी, वो जितना एक प्रेशर एग्जर्ट करेगा उतना प्रेशर वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा। इसकी एक यूनिट और है टोर, इसको ये वन टोर, वन टोर होता है 133 पास्कल। कई बार टोर में भी गिवन होगा तो वो भी पूछ सकता है वो। एक बार होता है, वन बार होता है ten to power five pascal, one bar ये होता है ten to power five pascal, ठीक है। तो ये कुछ यूनिट्स है, याद रखना। एक और एप्लीकेशन है इसकी, that is hydraulic lift, Pascal's law की हाइड्रोलिक लिफ्ट, ठीक है। इसमें देखो क्या होगा, किसी भी हैवी ऑब्जेक्ट को लिफ्ट करने के लिए बहुत कम फोर्स लगा के, किसी भी, कोई भी हमारे पास में हैवी ऑब्जेक्ट है, एक तो उसको डायरेक्ट उठाना, एक अपने इस कॉन्सेप्ट का यूज करेंगे कि कम फोर्स से भी अपने बहुत हैवी ऑब्जेक्ट को लिफ्ट कर सकते हैं, हाइड्रोलिक लिफ्ट कह देते हैं। जैसे हमारे पास में ये है, ये एक, एक ट्यूब है, ठीक है, यहाँ क्रॉस सेक्शन एरिया इसका कम है, यहाँ क्रॉस सेक्शन एरिया इसका ज़्यादा रखा है हमने ये, और इसके अंदर लिक्विड हमने फिल किया हुआ है। तो जिस भी हैवी ऑब्जेक्ट को हमें उठाना है, क्योंकि हमें पता है सेम हाइट पे दोनों पॉइंट है, तो सेम हाइट पे तो प्रेशर की वैल्यू, यहाँ जो प्रेशर है वही प्रेशर यहाँ होगा, क्योंकि सेम हाइट पे है, according to this law same height पे तो सेम प्रेशर होगा। तो यहाँ कोई हैवी ऑब्जेक्ट अपने रख देंगे, एक मान लो हमने एक ट्रक को उठाना है हमें, ठीक, बहुत हैवी है, तो उसको पिक ऐसे उठाएंगे तो बहुत ज़्यादा हमें फोर्स लगाना पड़ेगा। तो यहाँ से अपने एक फोर्स लगाएंगे, क्योंकि प्रेशर सेम है, तो फोर्स क्या होता है हमारे पास में, या प्रेशर क्या होता है, फोर्स, फोर्स, जो हमारे पास में प्रेशर इनटू फोर्स होता है, pressure per unit, pressure into area, तो प्रेशर हो जाएगा force per unit area. Pressure same है तो इस पॉइंट का क्रॉस सेक्शन एरिया ए वन है, इस पॉइंट का क्रॉस सेक्शन एरिया ए टू है, तो प्रेशर सेम है, तो यहाँ फोर्स एफ वन लगा रहे हैं अपने, F one A one, F two A two, ठीक है। तो एफ वन कितना फोर्स लगाना पड़ेगा हमें, बहुत कम फोर्स लगाना पड़ेगा हमें इसको उठाने के लिए, A two A one by A two F, क्योंकि ए टू की वैल्यू बहुत ज़्यादा लार्ज है, ठीक है, तो हमें बहुत स्मॉल फोर्स लगाना पड़ेगा यहाँ एक लार्ज फोर्स क्रिएट करने के लिए, ठीक है। बहुत स्मॉल, यहाँ से बहुत स्मॉल फोर्स लगाएंगे तो यहाँ बहुत ज़्यादा लार्ज फोर्स हमारे पास में क्रिएट हो जाएगा। या अपने एफ टू की बात करें तो एफ टू क्या हो जाएगा, A two by A one, F two equal to A two by A one F one. देखो एफ वन चाहे स्मॉल हो हमारे पास में, लेकिन ए टू की वैल्यू जितनी ज़्यादा लार्ज होगी और ए वन की वैल्यू जितनी ज़्यादा कम होगी, एफ टू उतना ज़्यादा लार्ज होगा। F two is proportional to A two. तो ये एरिया जितना ज़्यादा तुम लार्ज रखोगे उतना एफ टू लार्ज हो जाएगा, एफ वन चाहे स्मॉल हो, स्मॉल एफ वन के लिए, और एफ वन भी ज़्यादा हो तो ऑब्वियसली वो ज़्यादा ही होगा, बट ए वन जितना ज़्यादा ये स्मॉल होगा वो उतना ही ज़्यादा लार्ज फोर्स हो जाएगा। तो इस तरीके से किसी भी ऑब्जेक्ट को लिफ्ट करना ज़्यादा ईजी है। तो ये फॉर्मूला भी तुम्हें याद रखना है, क्योंकि प्रेशर सेम है इन दोनों पॉइंट पे, ठीक है। प्रेशर का डिफरेंस भी हो सकता है, वो यहाँ से अपने कैलकुलेट कर सकते हैं। यदि मान लो ये, ये अलग हाइट पे हो, ये थोड़ा सा ऊपर हो और ये पॉइंट नीचे हो, फिर वो प्रेशर डिफरेंस आ जाएगा हमारे पास में, वो हमें यूज़ करना है, ठीक है। तो ये एक हमारे पास में एप्लीकेशन है। नेक्स्ट अपने डिस्कस करते हैं आर्किमिडीज प्रिंसिपल, मोस्ट इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन डेफिनेटली तुम्हें एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है। आर्किमिडीज प्रिंसिपल मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
A R C H I M I D E S, I M E D, Archimedes principle most important है। यहाँ से क्वेश्चन तो मैं इसको अच्छे से समझ लेना और इंटरेस्टिंग भी है काफ़ी, ठीक है, अच्छे से समझ लेना, कॉन्सेप्ट समझ लेना बस, और कुछ नहीं करना हमें। कॉन्सेप्ट समझ में आ गया फिर क्वेश्चन बन जाएंगे सारे, ठीक है। देखो इसमें क्या होता है, कोई भी मान लो ये हमारे पास में लिक्विड है जिसकी डेंसिटी रो है, ये लिक्विड है हमारे पास में, ठीक है, जिसकी डेंसिटी रो है, वाटर, वाटर मान लिया हमने liquid, let's say it, it is a water tank, और ये इसकी जो डेंसिटी है वो रो है। और एक ऑब्जेक्ट, एक क्यूब है हमारे पास में, लेट्स से एक क्यूब एग्जांपल ले लेते हैं। एक क्यूब टाइप का एक ऑब्जेक्ट है जिसकी साइड ए है, जिसका वॉल्यूम ए क्यूब है, इसका जो वॉल्यूम है वो ए क्यूब है, और इसकी जो डेंसिटी है वो है sigma, mass density, mass density of this cube is sigma, mass density इसकी सिग्मा है। और इस क्यूब को अपने अब, अब ये क्यूब आयरन का भी हो सकता है, वुड का भी हो सकता है, कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकता है, हमें नहीं पता कि सिग्मा और रो में क्या डिफरेंस है, कौन सी ज़्यादा है कौन सा कम है। एक बार अपने जनरल केस करें, इसको उठा के अपने इसके अंदर डालेंगे, जैसे ही इसके अंदर डालेंगे इस क्यूब को तो क्या होगा, देखो जैसे ही इस क्यूब को इसके अंदर डालेंगे अपने, तो ये वाटर को डिस्प्लेस करेगा। ये क्यूब है, जितना ये वॉल्यूम अंदर जाता जाएगा क्यूब का, उतना ये वाटर को डिस्प्लेस करेगा। मान लो ये कंप्लीटली इमर्ज्ड हो गया, ये जो क्यूब है वो कंप्लीटली इस वाटर के अंदर चला गया, तो इस क्यूब का जितना वॉल्यूम है उतना वाटर डिस्प्लेस हुआ। तो वाटर जो डिस्प्लेस होगा वो एक ऊपर की तरफ एक फोर्स एग्जिस्ट करेगा जिसको अपथ्रस्ट फोर्स कहेंगे। तो यहाँ पे एक अपथ्रस्ट फोर्स लगेगा ऊपर की तरफ इस क्यूब के ऊपर, और ये मोस्ट इंपोर्टेंट फोर्स है अपथ्रस्ट फोर्स। और ये याद रखना अपथ्रस्ट फोर्स क्या होगा, water displaced by the object या लिक्विड डिस्प्लेस, जरूर नहीं हमेशा वाटर ही हो, लिक्विड भी हो सकता है। Water displaced by the object. मान लो ऑब्जेक्ट कंप्लीटली सबमर्ज्ड हो गया इसके अंदर, कंप्लीटली डूब गया इसके अंदर, तो कितना वाटर डिस्प्लेस होगा? वाटर डिस्प्लेस मतलब वाटर का कितना मास डिस्प्लेस हुआ, mass of the water that is displaced. यहाँ पे मास लिख सकते हो, mass of the water, Upthrust force mass into g, तो वो फोर्स हो जाएगा अपथ्रस्ट फोर्स ऊपर की डायरेक्शन में, इंटू जी से मल्टीप्लाई करेंगे। Mass of the water that is displaced into g. Mass कितना है इसका, हमें गिवन है वाटर की डेंसिटी रो और इसका वॉल्यूम है ए क्यूब, तो मास कितना होगा, रो हमारे पास में ये मास डेंसिटी है, ठीक है, रो रो होता है हमारे पास में मास पर यूनिट वॉल्यूम, तो मास कितना होगा, रो इंटू वॉल्यूम, तो रो इंटू ए क्यूब या रो इंटू वॉल्यूम लिख सकते हो, rho into volume into g, rho V g या रो ए क्यूब जी। ये इतना, अब जरूर नहीं कि वो ए क्यूब होगा हमेशा, क्यूब ही होगा हमारे पास में, ऐसा नहीं कि ये हमेशा क्यूब ही गिवन होगा। ये ऑब्जेक्ट कोई भी टाइप का सिलेंडर भी हो सकता है, बॉल भी हो सकती है, स्फेरिकल बॉल भी हो सकती है। इस वजह से मैंने रो वी जी भी लिख दिया, रो ए क्यूब जी भी लिख दिया। रो है डेंसिटी ऑफ वाटर, ये हमेशा याद रखना, अपथ्रस्ट फोर्स में जो डेंसिटी आएगी वो लिक्विड की डेंसिटी आएगी, ठीक है, और ये फोर्स ऊपर की तरफ इस पे लगेगा, अपथ्रस्ट फोर्स कितना होगा, रो पीछे, और इस पे एक नीचे की तरफ फोर्स लगेगा, वो इसकी खुद की ग्रेविटी की वजह से लगेगा, क्योंकि ये खुद हैवी है ना ऑब्जेक्ट, तो इसकी वजह से एक, एक हमारे पास में इस पे एक नीचे ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा, ग्रेविटेशनल फोर्स, ग्रेविटेशनल फोर्स कितना लगेगा इस पे, इस पे जो ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है वो लग रहा है एम जी, एम, एम है इसका मास, इसका मास, इसकी डेंसिटी कितनी है, sigma into volume into g, ठीक है, क्योंकि इसकी, इसकी जो डेंसिटी है वो सिग्मा है, सिग्मा वॉल्यूम इंटू। नीचे एक फोर्स लग रहा है ग्रेविटेशनल फोर्स जो एम जी है, सिग्मा वी जी, और ऊपर एक अपथ्रस्ट फोर्स लग रहा है रो वी जी। तो इसका जो वेट है, एक्चुअल वेट, वो एपरेंट वेट आएगा यहाँ पे। अब इसको लाइट फील होगा इस लिक्विड के अंदर, अपने भी जब लिक्विड के अंदर अपने जब जंप करते हैं किसी भी स्विमिंग पूल में, किसी भी नदी तालाब पे अपने जंप करते हैं, तो अपने को अपना वेट हल्का दिखाई देता है। तो एपरेंट वेट, तो एपरेंट वेट क्या होगा, इन दोनों वेट का डिफरेंस, एपरेंट, एपरेंट वेट, इसको W प्राइम लिख दो एपरेंट वेट को, इसको W लिख दो एक्चुअल वेट, और ऊपर एक फोर्स लग रहा है उसमें से माइनस कर देंगे तो एपरेंट वेट आ जाएगा हमारे पास में। तो W माइनस यू, इसको U लिख दो अपथ्रस्ट फोर्स को, तो कितना आ जाएगा ये, sigma V G minus rho V G, तो ये आ जाएगा सिग्मा वी जी। यदि अपने कॉमन ले यहाँ से, या रो वी जी अपने कॉमन ले ले, तो रो वी जी कॉमन ले या sigma V G, sigma V G अपने कॉमन ले लेते हैं, सिग्मा वी जी कॉमन ले लिया तो one minus Rho V g upon sigma V g, V volume है, ठीक है। ये हो गया उसका actual weight W, one minus rho by sigma. तो ये एपरेंट वेट होगा जो उसको फील होगा वाटर के अंदर। अब रो और सिग्मा पे डिपेंड करेगा कि ये डूब जाएगा, तैरता रहेगा कंप्लीटली, कितना डूब जाएगा, ठीक है, वो इस पे डिपेंड करेगा। ये पूरा आर्किमिडीज प्रिंसिपल है। तो आर्किमिडीज प्रिंसिपल क्या कहता है कि एक तो उसके वेट के कारण वो नीचे की तरफ जाएगा, ठीक है, और एक अपथ्रस्ट फोर्स के कारण वो ऊपर की तरफ उस पर फोर्स लगेगा। अब यदि दोनों फोर्स बैलेंस कर लेंगे तब तो वो तैरता रहेगा, यदि दोनों फोर्स बैलेंस नहीं करेंगे और मान लो अपथ्रस्ट फोर्स की वैल्यू यदि लो है और इसके खुद के वेट की वैल्यू बहुत ज़्यादा हाई है तब तो पूरा डूब जाएगा, ठीक है। जो जहाज वगैरह तैरते हैं वो इस पर डिपेंड करता है, बाकी वो और भी फैक्टर होते हैं उसमें, उसका एरिया कितना है, ठीक है, वो भी फैक्टर होते हैं। बाकी विस्कस फोर्स भी होता है, वो भी हमने कंसिडर नहीं किया, वो आगे अपने कंसिडर करेंगे, viscosity पढ़ेंगे जब, ठीक है। वो एक विस्कस फोर्स भी लगता है, वो भी ऊपर की तरफ लगता है, ठीक है। तो रो वी जी यदि दोनों बैलेंस हो जाएंगे तो तैरता रहेगा, और यदि रो वी जी ज़्यादा है तब ये आधा डूबेगा आधा तैरता रहेगा, ठीक है। वो वो अपने डिस्कस करते हैं केस, अलग अलग केस अपने इसमें डिस्कस करते हैं, कौन कौन से केस बनते हैं। फर्स्ट केस यदि हमारे पास में है वाटर की डेंसिटी सिग्मा और ये ऑब्जेक्ट की डेंसिटी यदि सेम है, यदि फर्स्ट केस हमारे पास में है rho equal to sigma, same density है, तो एपरेंट वेट हमारे पास में कितना हो जाएगा, जीरो। एपरेंट वेट जीरो होने का मतलब है कि वो कंप्लीटली सबमर्ज्ड हो जाएगा और वो फ्लोट करता रहेगा, लेकिन वो कंप्लीटली डूब जाएगा पानी के अंदर, मतलब अंदर नहीं, सिंक नहीं होगा, पानी के पूरा अंदर होगा बट सरफेस के नीचे रहेगा, ऐसे पूरा इस टाइप से सरफेस के नीचे की तरफ रहेगा, कंप्लीटली सबमर्ज्ड हो जाएगा बट फ्लोट करता रहेगा, तैरता रहेगा, ठीक है। यदि ये वाला केस है rho equal to sigma, completely submerged but floating, float करता रहेगा, ऐसे नहीं कि सिंक हो जाएगा, सिंक नहीं होगा, नीचे नहीं जाएगा, उसके सरफेस के नीचे की तरफ। ऐसा देखा होगा ना तुमने, देखा होगा तुमने। अब जैसे अपने कोई अपने कोई मान लो पानी में डूब गया, कोई आदमी पानी में डूब गया, ठीक है, वो मर गया, उसके बाद में उसके शरीर में पूरे में पानी भर गया, तो वो डेंसिटी लगभग सेम हो जाती है वाटर की डेंसिटी और आ, हम कहें पानी की डेंसिटी, वो क्योंकि उसके पूरे शरीर के अंदर भी पानी भर गया, ठीक है। यदि वो मुंह बंद रखे, कान बंद रखे, सब कुछ बंद रखे, फिर तो वो अर्थ की सरफेस से आधा ऊपर आ जाएगा, ठीक है। पूरा उसके अंदर पानी भर गया, ठीक है, तो पूरा पानी भरने के बाद में वो अर्थ की जो वाटर की सरफेस है उस थोड़ा नीचे की तरफ तैरता रहेगा, बाकी उसकी डेंसिटी, उसकी बॉडी की डेंसिटी वो सारी क्या है उस पर भी वो डिपेंड करता है।
ठीक है, ऑब्जेक्ट। तो बाकी और भी फैक्टर होते हैं, जरूरी नहीं सिर्फ ये दो फैक्टर, ये तो एक आइडियल केस कंसिडर कर रहे हैं, बाकी viscosity वगैरह और भी बहुत सारे फैक्टर होते हैं, ठीक है। सेकंड केस देखो, सेकंड केस है हमारे पास में यदि रो ग्रेटर देन सिग्मा है। रो ग्रेटर देन सिग्मा का मतलब क्या है, वाटर की डेंसिटी ज़्यादा है, ऑब्जेक्ट की डेंसिटी कम है। तो इस पर्टिकुलर केस में क्या होगा, ऑब्जेक्ट की डेंसिटी कम है तो हमारे पास में रो ज़्यादा है, इसका मतलब अपथ्रस्ट फोर्स की वैल्यू उसके वेट से कहीं ज़्यादा होगी, अपथ्रस्ट फोर्स ज़्यादा होगा तो वो कंप्लीटली इमर्ज नहीं होगा, ठीक है, अपथ्रस्ट फोर्स काफ़ी ज़्यादा हाई होगा तो वो आधा डूबेगा, पूरा नहीं डूबेगा, और आधा भी पता नहीं कितना होगा, वो डिपेंड करेगा रो और सिग्मा पर, कुछ पार्ट उसका डूब जाएगा, ठीक है, और जितना पार्ट उसका डूब जाएगा उसका वॉल्यूम ले लो, जितना पार्ट भी उसका मान लो इतना पार्ट उसका डूब गया, इतना पार्ट, इतना पार्ट उसका डूब गया, इसका वॉल्यूम मान लो वी प्राइम है, वी प्राइम वॉल्यूम ले लिया हमने, तो वो वी प्राइम उसको बैलेंस कर लेगा, ठीक है, मतलब अपथ्रस्ट फोर्स, क्योंकि देखो कब तक ये तैरता रहेगा, जब अपथ्रस्ट फोर्स उसके वेट को बैलेंस कर ले, उसका वेट क्या है सिग्मा वी जी, ये इसका वेट है, और अपथ्रस्ट फोर्स क्या है रो, अब वी जी नहीं आएगा क्योंकि रो वी जी की वैल्यू तो सिग्मा वी जी से ज्यादा है, तो इस वजह से पूरा नहीं डूबेगा, इसका इतना वॉल्यूम डूबेगा कि ये दोनों फोर्स बैलेंस हो जाए, तो रो वी प्राइम जी, ये एक इक्वेशन है, ये याद रखनी है तुम्हें। Sigma V G equal to, तो जी से जी कैंसिल कर दो, sigma V equal to rho V prime, ठीक है। तो इतना पार्ट कितना वॉल्यूम डूबेगा उसका वो यहां से निकाल सकते हैं, सिग्मा वी अपॉन रो से। यदि सिग्मा और रो सेम है तब तो वॉल्यूम पूरा ही डूब जाएगा क्योंकि वी प्राइम वी के इक्वल हो जाएगा। ये है कि कितना वॉल्यूम डूबा है, ये, ये है कितना वॉल्यूम पानी में डूब गया, कितना वॉल्यूम डूब गया, कितना डूब गया पानी के अंदर, वो ये है। और ये है कि उसका टोटल वॉल्यूम, सिग्मा उसकी डेंसिटी, रो वाटर की डेंसिटी, ठीक है, ये फॉर्मूला ये यूज कर सकते हो तुम। नेक्स्ट हमारे पास में थर्ड केस है, थर्ड केस, थर्ड केस क्या है हमारे पास में, sigma greater than V, sigma greater than rho. तो इस केस में सिग्मा वी जी की वैल्यू रो वी जी से ज़्यादा हो जाएगी, तो अपथ्रस्ट फोर्स बैलेंस ही नहीं कर पाएगा, तो ये कंप्लीटली सिंक हो जाएगा और वाटर में नीचे चला जाएगा, यहाँ पे आके बैठ जाएगा ये नीचे, ठीक है, अर्थ की सरफेस तक चला जाएगा। बाकी यदि और कोई फोर्स ना हो तो, यदि और कोई फोर्स हो तब तो नहीं जाएगा, अदरवाइज वो नीचे चला जाएगा, ठीक है। तो ये तीन पर्टिकुलर केस है इसके।
आ गया समझ में आर्किमिडीज प्रिंसिपल अच्छे से। यह क्वेश्चन देखो, यहाँ से एक क्वेश्चन बन सकता है, एक क्वेश्चन यहाँ से जरूर बनेगा, तो ये इक्वेशन याद रखनी है तुम्हें, मोस्ट इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, यहाँ से जरूर एक क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। एक क्वेश्चन मैंने देखा है, पीवाईक्यू में भी देखा है यहाँ से बनते हुए, तो ये जरूर आना चाहिए तुम्हें, ठीक है। नेक्स्ट अपने डिस्कस करते हैं। अब देखो फ्लो की बात करते हैं। फ्लो दो टाइप के फ्लो होते हैं, एक होता है स्ट्रीमलाइन फ्लो, एक होता है टर्बुलेंट फ्लो, ठीक है। जो अपने यहाँ डिस्कस करेंगे, डायनेमिक जो फ्लूइड है वो फ्लो कर रहा है। अभी तो हमने स्टेशनरी फ्लूइड की बात की थी, अभी जो अपने डिस्कस कर रहे थे सब कुछ वो स्टेशनरी फ्लूइड की बात कर रहे थे अपने, रुका हुआ पानी, रुका हुआ लिक्विड, स्टडी फ्लो की अपने बात कर रहे थे, जो भी अभी तक हमने लॉ डिस्कस। अब अपने बात करते हैं जो लिक्विड फ्लो कर रहा हो। तो फ्लो की बात करें, लिक्विड फ्लो की, लिक्विड फ्लो की बात करें तो यहाँ पे दो टाइप के फ्लो होते हैं हमारे पास में। एक होता है स्ट्रीमलाइन, और अपने स्ट्रीमलाइन ही डिस्कस करेंगे। टर्बुलेंट की बस मैं डेफिनेशन बता दूंगा, टर्बुलेंट नाम से ही क्लियर है, ठीक है। टर्बुलेंट फ्लो, देखो स्ट्रीमलाइन फ्लो क्या होगा। स्ट्रीमलाइन फ्लो एक ऐसा फ्लो है जिसमें क्या होगा, जिसमें जो हमारे पास में जो कोई पॉइंट इसमें देखो क्या होगा स्ट्रीमलाइन फ्लो में, सिंपल बताता हूं तुम्हें। देखो स्ट्रीमलाइन फ्लो में क्या होगा, हमारे पास में स्पेस में बहुत सारे पॉइंट है, A B C D, A B C D. अब स्ट्रीमलाइन फ्लो में क्या होगा, स्ट्रीमलाइन फ्लो में जो हमारे पास में आने वाला पार्टिकल, लिक्विड में बहुत सारे पार्टिकल्स होंगे और पार्टिकल एक दूसरे के पीछे मूव करेंगे, जो पीछे आने वाला पार्टिकल है वो आगे जाने वाले पार्टिकल के पाथ को फॉलो करेगा, इसे कहेंगे स्ट्रीमलाइन फ्लो। जैसे यहां से और यहां से कोई पार्टिकल, मान लो फर्स्ट पार्टिकल यहां से पास किया, फर्स्ट पार्टिकल पास किया तो उसकी वेलोसिटी वी ए है और वो इस डायरेक्शन में गया। तो यहां से इस ए पॉइंट से यदि कोई दूसरा पार्टिकल, सेकंड पार्टिकल जो इसके पीछे से आ रहा है वो इससे पास करेगा तो उसकी वेलोसिटी भी वी ए होगी और वो भी इसी डायरेक्शन में जाएगा। इस पॉइंट से कोई तीसरा पार्टिकल पास कर रहा है जो इसके पीछे से आ रहा है, यदि वो इस पॉइंट से पास करता है तो उसकी वेलोसिटी वी ए होगी और वो इसी डायरेक्शन में मूव करेगा। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे पॉइंट डिफाइन होते हैं लिक्विड के अलग अलग, अपने क्या करते हैं यहाँ पे स्पेस के पॉइंट को कंसीडर करते हैं, अपने लिक्विड के पॉइंट्स जो लिक्विड के अंदर पार्टिकल है उनको अलग अलग स्टडी नहीं करते अपने। जैसे अपने काइनेटिक थ्योरी या थर्मोडायनेमिक्स में क्या करते हैं, उसमें अपने जो, या स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स की अपने बात करें, स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स में अपने क्या करते हैं, जो अलग अलग पॉइंट है उनके मोशन को अपने स्टडी करते हैं। जो लिक्विड के अंदर अलग अलग पार्टिकल है, गैस के अंदर अलग अलग पार्टिकल है, उसको अपने स्टडी करते हैं। यहाँ ऐसा नहीं होता, यहाँ क्या होता है, स्पेस में हमने पहले से पॉइंट डिफाइन कर दिए, उन पॉइंट पे कोई पार्टिकल आएगा तो उसकी ये वेलोसिटी होगी। उन जैसे मैराथन होती है, मैराथन में अपने आ, तुम एग्जाम्पल की तरह मैं बताऊं, यदि मैराथन जैसे हमारे पास में लंबी मैराथन होती है, दौड़ होती है लंबी, कितनी होती है, हाफ मैराथन 21 किलोमीटर, 42 किलोमीटर, इस टाइप से होती है ना, 21 और 42 किलोमीटर, हाँ, लंबी मैराथन। उसमें मान लो हजारों लोग दौड़ रहे हैं, हजारों आदमी दौड़ रहे हैं, तो उसमें उन हर एक आदमी को ट्रैक नहीं किया जाएगा, हर एक आदमी को ट्रैक नहीं करेंगे, हजारों आदमी को कैसे ट्रैक करेंगे, ठीक है, कोई किधर से निकल गया, कोई शॉर्ट रास्ते से निकल गया, तो हजारों आदमी को ट्रैक नहीं किया जाएगा। उसमें क्या किया जाएगा, उसमें बहुत सारे पॉइंट डिफाइन कर दिए जाएंगे। जैसे हमारे पास में ये मैराथन है, ये मैराथन यहाँ से चल के यहाँ तक जा रही है ऐसे, तो ऐसा ना हो कि मान लो हजारों आदमी यहाँ से दौड़ना स्टार्ट करते हैं, तो ऐसा ना हो कि कोई डायरेक्ट यहाँ से यहाँ पहुंच जाए, ठीक है। तो उसके लिए क्या करते हैं, इन सभी को ट्रैक नहीं करते, जगह जगह अपने अलग अलग अपने एक पॉइंट डिफाइन कर देंगे, ये अपना अलग अलग अपने चौकी डिफाइन कर देंगे। चौकी आपने कोई एक क्या कहते हैं उसको, कुछ भी कह दो यार, वो पोल कह दो, कुछ भी, एक वहां जाना जरूरी है। तो यहाँ टोकन मिलेंगे सभी को, जो यहाँ से टोकन लेगा, यहाँ एक टोकन मिलेगा सभी को। मान लो जो भी जो भी यहाँ से क्रॉस करेगा उसको टोकन लेना जरूरी होगा, एक टोकन मिलेगा। इसको ए चौकी कह दिया, इसको बी कह दिया, इसको सी कह दिया, इसको डी कह दिया हमने, इसको ई कह दिया, इसको एफ, ऐसे हमने अलग अलग डिफरेंट चौकी डिफाइन कर दी। और हजार आदमी दौड़ रहे हैं तो इसके पास में हजार टोकन है, इसके पास में हजार हजार हजार, सभी को हजार हजार टोकन दे दिया हमने। तो जो आदमी यहाँ से जाएगा, ठीक है, तो वो एक टोकन रिसीव करेगा, तो मतलब उसने टोकन रिसीव कर लिया। फिर यहाँ से जो गया उसने दूसरा टोकन रिसीव कर लिया, फिर तीसरा, तो कितने पॉइंट है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः पॉइंट है। तो जब यहाँ लास्ट तक पहुंचेगा तो उसको छः टोकन अपने जो है वो सबमिट करने होंगे, अदरवाइज वो डिस्क्वालीफाइड हो जाएगा। तो छः टोकन यहाँ सबमिट करने होंगे, अदरवाइज कोई डायरेक्ट यहाँ से निकल जाएगा, कोई यहाँ पहुंच गया यहाँ से, मान लो बीच में से तो हम ट्रैक नहीं कर सकते ना, कोई कहीं से भी निकल जाए बीच में, तो अपने यहाँ पे कोई वो नहीं कर सकते ना, क्या कहते हैं उसको, बाउंड्री, इतनी हाई बाउंड्री, या यहाँ पे अपने लोग नहीं खड़े कर सकते बहुत सारे कि ध्यान रखो हर किसी पे, ठीक है, तो वो चीज़ें नहीं कर सकते अपने। तो उसके लिए हमारे पास में एक ये एक फ्लो है, ठीक है, इस टाइप का, और सेम फ्लो यहाँ पे, इसी को स्ट्रीमलाइन फ्लो कह देते हैं, ठीक है। कोई एक दूसरे को ऊपर से जंप करके या एक दूसरे को क्रॉस करके नहीं जाएगा। उसको यदि वो इस ए पॉइंट से क्रॉस करता है कोई भी पार्टिकल, तो उसकी वेलोसिटी वी ए होगी और वो इसी डायरेक्शन में मूव करेगा। यदि कोई बी पॉइंट से मूव करता है, जितने भी पार्टिकल लिक्विड के पार्टिकल बी पॉइंट से निकल रहे हैं, उन सभी पार्टिकल की जो वेलोसिटी है वो वी बी होगी और वो सेम डायरेक्शन मूव करेंगे। कोई भी पार्टिकल ऐसे नहीं है कि ए को क्रॉस करके डायरेक्ट बी पे चला जाएगा या ए को क्रॉस करके डायरेक्ट सी पे चला जाएगा, ऐसा नहीं होगा, ठीक है, क्रॉस नहीं करेंगे, तो इसे अपने कहेंगे स्ट्रीमलाइन फ्लो। आई होप ये समझ में आया होगा तुम्हें, ठीक है। और जिसके पास में टोकन नहीं होगा, एक भी टोकन कम होगा, उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास में कंप्लीट स्ट्रीमलाइन फ्लो है। स्ट्रीमलाइन फ्लो की कुछ प्रॉपर्टीज है हमारे पास में। क्या प्रॉपर्टीज है कि स्ट्रीमलाइन फ्लो में जो प्रीसीडिंग पार्टिकल होगा, पिछले वाला पार्टिकल वो आगे वाले पार्टिकल को फॉलो करेगा, ठीक है। और इसका जो स्ट्रीमलाइन इस टाइप का फ्लो होता है, स्ट्रीमलाइन फ्लो ऐसे बना सकते हैं, स्ट्रीमलाइन से इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, बहुत सारी स्ट्रीमलाइन। स्ट्रीमलाइन पे किसी पॉइंट पे जो टेंजेंट होगा वो डायरेक्शन को, पार्टिकल की वेलोसिटी की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करेगा, ये इसकी फर्स्ट प्रॉपर्टी है। और दो स्ट्रीमलाइन कभी भी कट नहीं करेगी, नेवर कट, ये भी एक याद रखना, दो स्ट्रीमलाइन कभी भी कट नहीं करेगी। यदि कट करती है तो एक ही पॉइंट पे दो डायरेक्शन हो जाएगी, विच इज़ नॉट पॉसिबल, फिर वो टर्बुलेंट फ्लो हो जाएगा, ठीक है। और जहाँ स्ट्रीमलाइन पास पास में है वहाँ वेलोसिटी हाई होगी, जहाँ स्ट्रीमलाइन दूर दूर है वहाँ वेलोसिटी लो होगी। जैसे मान लो ये फ्लो है, यहाँ स्ट्रीमलाइन पास पास में तो यहाँ लिक्विड की जो वेलोसिटी है वो हाई होगी और यहाँ जो वेलोसिटी है वो लो होगी, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, तीनों पॉइंट्स मैंने बता दिए। टर्बुलेंट फ्लो में क्या होगा, पार्टिकल है एक दूसरे को क्रॉस कर सकते हैं। जैसे मान लो तुम जैसे नल खोलते हो, टूटी खोलते हो ना, नल खोलते हो, टैप करते हो, तो उसमें यदि उसको धीरे से खोलो तो जो फ्लो होता है वो स्ट्रीमलाइन फ्लो दिखाई देता है, एकदम पतली धारा सी दिखाई देती है तुम्हें एकदम। और उसको एकदम से खोलो तो पार्टिकल ऐसे ऐसे एक दूसरे के ऊपर से जा रहे होते हैं, दैट इज टर्बुलेंट फ्लो। तो स्ट्रीमलाइन फ्लो में भी एक वेलोसिटी रेंज होती है कि इस वेलोसिटी से हाई वेलोसिटी पर फ्लो टर्बुलेंट हो जाएगा, इस वेलोसिटी से लो वेलोसिटी पर जो फ्लो है वो स्ट्रीमलाइन फ्लो हो जाएगा, ठीक है। तो ये डिफरेंस है बेसिकली स्ट्रीमलाइन फ्लो में। टर्बुलेंट फ्लो समझ में आ गया कि एक दूसरे को क्रॉस कर देंगे, इन प्रॉपर्टी को फॉलो नहीं करेगा तो वो टर्बुलेंट फ्लो होगा बस, ठीक है। नेक्स्ट अपने डिस्कस करते हैं इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी, और इसमें सबसे दो इंपॉर्टेंट इक्वेशन, एक bernouilli principal, एक equation of continuity. Equation of continuity की बात करें ये मास कंजर्वेशन पे डिपेंड करती है। मान लो हमारे पास में एक ट्यूब है, यहाँ एक ट्यूब है, यहाँ से लिक्विड फ्लो कर रहा है, we one velocity से ए वन इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया, यहाँ V two velocity A two इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया। तो पर यूनिट टाइम में जितना मास यहाँ से जाएगा, यदि ये इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड है जिसको कंप्रेस नहीं किया जा सकता, इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड के लिए ही एप्लीकेबल है ये, ये याद रखना, जो कंटिन्यूटी इक्वेशन है वो सिर्फ इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड के लिए वैलिड है। तो यहाँ से जितना मास जाएगा पर यूनिट टाइम उतना ही मास यहाँ से बाहर निकलेगा यदि उस लिक्विड को प्रेस नहीं किया जा सकता। तो ए वन वी वन का जो मल्टीप्लिकेशन है वो ए टू वी टू के इक्वल होगा। दैट इज कंटिन्यूटी इक्वेशन। और ये कंजर्वेशन ऑफ मास को भी रिप्रेजेंट करती है, कंजर्वेशन ऑफ मास। तो ये याद रखना, कंजर्वेशन ऑफ मास को रिप्रेजेंट करती है equation of continuity, incompressible fluid के लिए ही एप्लीकेबल है। ठीक है, जहां क्रॉस सेक्शनल एरिया कम होगा वहां वेलोसिटी ज़्यादा होगी, जहां वेलोसिटी ज़्यादा होगी वहां क्रॉस सेक्शनल एरिया कम होगा, यहाँ जब वेलोसिटी कम होगी वहां क्रॉस सेक्शनल एरिया ज़्यादा होगा। ठीक है, जैसे मान लो एक, जैसे एक टैप अपने ओपन करते हैं, एक, एक नल अपने ओपन करते हैं, टैप देखा होगा ना, ये नल है हमारे पास में, इसको यहाँ ऐसे बना हुआ है ये, ठीक है, पीछे से पानी आ रहा कहीं से, ठीक है, इसको ओपन करते हैं जब अपने, तो तुमने देखा होगा कि जो लिक्विड का जो फ्लो होता है वो कुछ इस टाइप से होता है। मान लो थोड़ा सा इसको अपने ऐसे बनाते हैं, लिक्विड का फ्लो होता है जो इसमें इस टाइप से बनता है। नीचे जब जैसे जैसे लिक्विड नीचे जाता है, तुमने देखा होगा टैप ओपन करो तो नीचे जाते जाते वो कोन की टाइप से बन जाता है, इधर स्ट्रीम लाइन फ्लो है तो वो ऐसा क्यों बनता है, क्योंकि यहाँ वेलोसिटी होती है इनिशियल वेलोसिटी, मान लो वी वन वेलोसिटी, और वी वन वेलोसिटी काफी ज्यादा लो वेलोसिटी होती है जब ओपन करते हैं। जो जैसे जैसे वो नीचे जाता है ग्रेविटी एक्ट करती है, ग्रेविटी एक्ट करती है तो उसकी velocity u plus A T या u plus जी टी से इंक्रीज करती है। इसको वी वन मान लेते हैं तो v one plus G T से वेलोसिटी लगातार इंक्रीज करती है, जैसे जैसे लिक्विड नीचे की तरफ जाएगा वेलोसिटी इंक्रीज करेगी। तो वेलोसिटी जैसे जैसे इंक्रीज करेगी तो इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी से क्रॉस सेक्शनल एरिया कम हो जाएगा, जहां वेलोसिटी हाई वहां क्रॉस सेक्शनल एरिया कम। तो यहाँ पे भी क्रॉस सेक्शनल एरिया, यहाँ पे ए वन है, यहाँ पे क्रॉस सेक्शनल एरिया ए टू है, तो A one V one equal to A two V two. तो ये कंटिन्यूटी इक्वेशन यहाँ लगा सकते हैं अपने, यदि इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड है तो। ठीक है, तो इसका अपने यूज करके बता सकते हैं कि वेलोसिटी हाई होने से क्या हो जाता है हमारे पास में, उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया नीचे की तरफ जाने पर कम हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखो हमारे पास में क्या है, bernouilli theorem. तो देखो नेक्स्ट अपने डिस्कस करते हैं इसमें bernouilli principal. bernouilli principal काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बनता है यहाँ से भी। सिंपल सा एक फॉर्मूला है जो तुम्हें याद रखना है। मान लो ये हमारे पास में कोई लिक्विड है जो इस टाइप से फ्लो कर रहा है और इसका ये एरिया ए वन है, वेलोसिटी we one है, प्रेशर पी वन है यहाँ पे, ठीक है, और ये रेफरेंस पॉइंट है हमारे पास में। यहाँ एरिया ए टू है, वेलोसिटी we to है, प्रेशर पी टू है और ये एच हाइट पे है, ठीक है। तो bernouilli principal क्या कहता है? bernouilli principal ये कि हमें ये कहता है कि P one plus rho g H one, या अपने रेफरेंस नीचे और ले लें थोड़ा सा, यहाँ रेफरेंस ले लें, ये एच वन हाइट है, ये एच टू हाइट है, तो जनरल हो जाएगा हमारे पास में केस। तो bernouilli principal ये कहता है हमें P one plus half rho g, half rho V square, half rho V one square plus rho g H one equal to P two plus half rho V two square plus rho g H two, ये होगा हमारे पास में। या अपने ये कह सकते हैं P plus half rho V square plus rho g H, ये हमारे पास में कॉन्स्टेंट क्वांटिटी होगी, कंजर्व क्वांटिटी होगी, ठीक है। और P pressure को रिप्रेजेंट करता है, half rho V square kinetic energy per volume को रिप्रेजेंट करता है, ये potential energy per unit volume को रिप्रेजेंट करता है। हाफ रो वी स्क्वायर क्या रिप्रेजेंट करता है? Half rho V square kinetic energy per unit volume, और rho g H potential energy per unit volume, और पी प्रेशर इसको रिप्रेजेंट करता है। तो ये क्वांटिटी कांस्टेंट होगी। और bernouilli principal में ये जो इक्वेशन है ये कहाँ से आती है? कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी से, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। वो equation of continuity conservation of mass को रिप्रेजेंट करता है ये इक्वेशन, और ये एनर्जी कंजर्वेशन को रिप्रेजेंट करता है। और कंप्रेसिबल फ्लूइड के लिए ही, इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड के लिए ही वैलिड है। It is valid for incompressible, incompressible fluid. ये भी एक पॉइंट याद रखना, दोनों पॉइंट ये याद रखना, ठीक है। एप्लीकेशन की बात करते हैं। सबसे पहली एप्लीकेशन है speed of efflux. Speed of efflux, इसको यूज कैसे करना है इस फॉर्मूले को, वो तुम्हें कुछ क्वेश्चन करेंगे, कुछ एप्लीकेशन करेंगे तो यहाँ से समझ में आ जाएगा कि इस फॉर्मूले को कैसे यूज करें। बाकी यदि तुमने पहले पढ़ रखा है तब तो पता होगा तुम्हें कैसे यूज करना है, नहीं पढ़ रखा फिर भी समझ में आ जाएगा तुम्हें। स्पीड ऑफ इफ्लक्स की बात करें तो इसमें देखो क्या है हमारे पास में, लेट्स से ये हमारे पास में कोई कंटेनर है, ठीक है, ये बंद कंटेनर है, ओपन भी हो सकता है खुला भी हो सकता है, बंद भी हो सकता है, खुला भी हो सकता है, दोनों हो सकते हैं। इसमें लिक्विड फिल किया हुआ हमने और इसका एरिया बहुत लार्ज एरिया है, ऊपर वाला जो एरिया है बहुत लार्ज एरिया है। और इसमें हमने कोई छेद कर दिया यहाँ पे। इस लिक्विड की जो टोटल हाइट है वो हमने कंसिडर किया अलग से, इट इज़ एल, या कैपिटल एच ले लो या एल हाइट ले लो। और ये जो हाइट है ये हमारे पास में है, जो डेप्थ है वो है एच, और ये जो होगी वो होगी एल माइनस एच। और यहाँ से इस ऑरिफिस से लिक्विड है वो बाहर निकलेगा, तो इसकी वेलोसिटी क्या होगी वो हमें कैलकुलेट करनी है। यहाँ प्रेशर मान लो P2 है, वॉल्यूम V2 है, सॉरी वेलोसिटी V2 है, प्रेशर P2 है और एरिया A2 है, बहुत लार्ज एरिया है। ऑरिफिस का एरिया बहुत ज़्यादा स्मॉल है, एरिया A1 है, वेलोसिटी V1 है, प्रेशर P1 है, और ये ऑरिफिस बाहर की तरफ खुला हुआ है तो ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर ही हो जाएगा P नॉट। और ये यहाँ से बंद है तो it is not atmospheric pressure, ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर नहीं होगा क्योंकि बंद क्वांटिटी है, बंद है ये, ठीक है। तो यहाँ पे ये दो, ये एक एरिया और ये एक एरिया, यहाँ पे bernouilli principal यूज करो। रेफरेंस पॉइंट कुछ भी ले सकते हो, रेफरेंस पॉइंट ऑरिफिस को ले लो या किसी को भी रेफरेंस पॉइंट अपने ले सकते हैं। लेट्स से अपने ये रेफरेंस पॉइंट ऑरिफिस ले लेते हैं, रेफरेंस पॉइंट ये रेफरेंस हो गया हमारा, रेफरेंस ये ले लो या रेफरेंस ये ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, ये रेफरेंस ले लो, दोनों से सही आंसर आएगा, कैसे भी सोल्व कर सकते हो। लेट्स से हमने ये रेफरेंस ले लिया ऊपर वाला सरफेस, तो bernouilli principal क्या कहता है हमें, P प्लस देखो half rho V square plus rho g h equal to constant. तो इस सरफेस पे देखो, इस सरफेस पे प्रेशर है P2 plus half rho, velocity है we to square, velocity इस लिक्विड, ये लिक्विड नीचे की तरफ जाएगा ना, जब लिक्विड यहाँ से बाहर निकलेगा ये लिक्विड नीचे, नीचे की तरफ जाएगा, प्लस रो जी, रेफरेंस से इस सरफेस की डिस्टेंस कितनी है, जीरो, कोई हाइट नहीं है, ठीक है। और इस ऑरिफिस की बात करें तो यहाँ प्रेशर है P वन, लेट्स से यहाँ प्रेशर है P one plus half rho, velocity है V one square plus rho g, और इसकी यहाँ से डेप्थ कितनी है एच, रो जी एच। तो इस टाइप से अपने इसको सॉल्व करेंगे। क्लियर है? रो जी माइनस एच आएगा क्योंकि रेफरेंस से नीचे है, rho g minus h, minus h क्योंकि रेफरेंस से नीचे है, रेफरेंस से ऊपर होता तो प्लस एच, रेफरेंस से नीचे है तो माइनस एच, ठीक है। तो we to बहुत ज़्यादा स्मॉल है, लगभग जीरो है, क्योंकि यहाँ से तो लिक्विड निकलेगा लेकिन ये वेलोसिटी बहुत ज़्यादा कम है क्योंकि लिक्विड का सरफेस धीरे धीरे नीचे आएगा, ठीक है। इसको जीरो ले लेंगे तो आएगा पी टू, ये ओनली पी टू ही बचेगा हमारे पास में, equal to P one half rho V one square minus rho g h. तो half rho V one square equal to P two minus P one plus rho g h. तो V one square two by rho P two minus P one plus rho g H, ठीक है, इसका रूट ले लो, तो ये हमारे पास में वेलोसिटी ऑफ इफ्लक्स आ जाएगी, root two by rho P two minus P one plus rho g H, ये हमारे पास में वेलोसिटी ऑफ इफ्लक्स आ जाएगी। यदि दोनों, यदि ये यदि ये सरफेस ऊपर से ओपन होता, if surface is open, if open container, if open container, यदि कंटेनर ओपन होता तो P two equal to P one होता, क्योंकि वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होते दोनों, क्योंकि ओपन है, ये सरफेस भी ओपन होता, ये भी ओपन है, तो दोनों पे जो प्रेशर वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, तो पी नोट ये जीरो हो जाता, तो वी वन आ जाता हमारे पास में two by rho into rho g H, rho से रो कैंसिल हो गया, टू जी एच। इसे टॉर्सली लॉ भी अपने कह देते हैं, इट इज टॉर्सली लॉ, ठीक है। तो यदि two root two g H, ये वेलोसिटी ऑफ इफ्लक्स हो जाती है हमारे पास में। <clears throat> और यदि पी टू की वैल्यू बहुत ज़्यादा हाई होती है as compare to P one, if P two is very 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 large compare to P one और पी ए, ये तो पी ए ही है, पी टू तो क्योंकि ओपन ऑरिफिस, तो इसको फिर नेग्लेक्ट कर दो और पी वन को नेग्लेक्ट कर दो, तो ये आ जाएगा two P two by rho, ये वेलोसिटी ऑफ इफ्लक्स होगी। तो ये केस भी तुम्हें याद रखना है। इसकी जो एप्लीकेशन है ये है रॉकेट रिपल्शन में। ये रॉकेट रिपल्शन में प्रेशर हाई रखा जाता है, रॉकेट रिपल्शन, इसकी ये एप्लीकेशन है रॉकेट रिपल्शन में, ठीक है। बस ये तुम्हें याद रखना है, और ये स्पीड ऑफ इफ्लक्स याद रख लेना फॉर्मूला। बाकी ये फॉर्मूला यूज करना ना, रेफरेंस ये लेके भी कर सकते हो तुम, देखो ये रेफरेंस लेके भी कर सकते हो, करूँ लिखूं इक्वेशन, ये रेफरेंस लेके देखो क्या इक्वेशन आएगी। इस रेफरेंस से ऊपर वाले सरफेस को देखो, pressure P two plus half rho V two square plus rho g H, P one plus half rho V one square और ये जीरो, क्योंकि रेफरेंस और फिर ये जीरो, तो वही देख लो half rho V one square क्या आ गया, half rho V two square तो जीरो हो गया, P two minus P one plus rho g H, same आ रहा है, सेम इक्वेशन आ रही है, तो कोई भी रेफरेंस लेके कर सकते हो, ठीक है। प्लस माइनस का डिफरेंस, यदि रेफरेंस के नीचे है वो पॉइंट तो माइनस होगा, यदि रेफरेंस के ऊपर है तो प्लस होगा, बस ये इतना याद रखना है। <clears throat> एक और एप्लीकेशन है वेंचुरीमीटर। किसी भी लिक्विड का रेट ऑफ फ्लो या वेलोसिटी मेजर करने के लिए अपने एक हमारे पास में एक ट्यूब है जिसको वेंचुरीमीटर कह देते हैं, उसकी हेल्प से अपने किसी भी लिक्विड का rate of flow of liquid किसी पाइप से अपने मेजर कर सकते हैं वेंचुरीमीटर की हेल्प से। वो भी मैं बना देता हूँ, देखो वेंचुरीमीटर, ये भी इसकी एप्लीकेशन है।
वेंचुरीमीटर। वेंचुरीमीटर की हेल्प से क्या करते हैं, rate of flow of liquid, rate of flow of liquid ये अपने मेजर कर सकते हैं, rate of flow of liquid, ठीक है। ये वेंचुरीमीटर हमारे पास में, लेट्स से ये हमारे पास में कोई लिक्विड है, ये लिक्विड है जो मान लो इस टाइप से फ्लो कर रहा है, थोड़ा छोटा बनाते हैं डायग्राम, इस टाइप से ये लिक्विड है, ठीक है, ये इस टाइप से फ्लो कर रहा है लिक्विड। मान लो यहाँ एरिया ज़्यादा है, यहाँ एरिया कम है, और यहाँ हमने इसको ओपन करके एक ट्यूब यहाँ पे अटैच कर दी, जिसको वेंचुरीमीटर ट्यूब कहेंगे। ये एक ट्यूब अटैच कर दी हमने, इसके अंदर कोई एक लिक्विड भरा है हमने जिसकी डेंसिटी इस डेंसिटी से अलग है, रो एम डेंसिटी है इसकी, और इसकी डेंसिटी रो है, वाटर फ्लो कर रहा है, ठीक है। ये एरिया मान लो ए है, ये एरिया स्मॉल ए है, यहाँ वेलोसिटी we one है, यहाँ वेलोसिटी we to है हमारे पास में, ठीक है। ये लिक्विड भरा हुआ है इसके अंदर। अब ड्यू टू प्रेशर डिफरेंस क्या होगा, यहाँ, यहाँ प्रेशर अलग है, यहाँ प्रेशर अलग है, इस पॉइंट पे इस, ये यहाँ से ओपन है, ठीक है, यहाँ से ओपन है, ये यहाँ से ये ओपन है, यहाँ से ये ओपन है, तो यहाँ प्रेशर अलग है, यहाँ प्रेशर अलग, तो इसमें एक, एक इनके लेवल में डिफरेंस आएगा। इसका लेवल मान लो यहाँ है, इसका लेवल जो इसका लेवल होगा वो थोड़ा नीचे होगा, इसका लेवल यहाँ, इसका लेवल यहाँ है, तो इनके लेवल में थोड़ा सा एक डिफरेंस आएगा एच हाइट का, वो हम डिफरेंस मेजर कर लेंगे, दैट इज एच, क्योंकि यहाँ प्रेशर है, यहाँ एक अलग प्रेशर है, तो इनके लेवल में एक डिफरेंस है, दैट इज एच, ठीक है। वो हमने नोट कर लिया, वो अपने नोट कर सकते हैं। Rate of flow of liquid find out करने के लिए एच की वैल्यू हमें चाहिए होगी, और वो गिवन भी हो सकता है क्वेश्चन में तुम्हें। ये नीचे क्यों है उसका रीजन अभी पता लग जाएगा तुम्हें, ठीक है। और इसका एरिया ए है और इसका एरिया स्मॉल ए है, एक वेलोसिटी we one. अब यहाँ पे देखो कंटिन्यूटी इक्वेशन से हमें पता है, यहाँ कंटिन्यूटी इक्वेशन लगाओ, कंटिन्यूटी इक्वेशन, कंटिन्यूटी इक्वेशन हमें क्या कहती है, कंटिन्यूटी इक्वेशन हमें ये कहती है A V one equal to A V two, ठीक है। ये हमारे पास में है, तो यहाँ से अपने we to निकाल सकते हैं। We to कितना है, A by A V one, तो वी टू की वी टू स्पीड हाई होगी क्योंकि A is greater than A, तो हम कह सकते हैं V two is greater than V one. ये तो हमें पता है कि ऑब्वियसली जहाँ स्मॉल एरिया होगा वहाँ वेलोसिटी ज़्यादा होगी, वेलोसिटी ज़्यादा है तो वहाँ प्रेशर क्या होगा, प्रेशर भी अपने bernouilli theorem लगाओ, बर्नौली इक्वेशन, हाइट सेम है दोनों की, मान लो यहाँ ये रेफरेंस ले लिया हमने तो दोनों सेम, ये ये और ये दोनों सेम हाइट पे है। तो bernouilli theorem ओनली प्रेशर वाला प्रेशर, यहाँ प्रेशर है लेट्स से पी वन, यहाँ प्रेशर है लेट्स से पी टू, तो P one plus half rho V one square equal to P two plus half rho V two square. ये हमारे पास में bernouilli principal आ गया। तो P one minus P two pressure का difference half rho V two square minus V one square, तो half rho V two, V two की वैल्यू कितनी है, ए बाय ए का whole square minus one V one square, तो half rho V one square A by A का होल स्क्वायर माइनस वन, तो ये P one minus P two difference आ गया। यहाँ प्रेशर पी वन है, यहाँ प्रेशर पी टू है, इन दोनों में डिफरेंस कितना है ये, और ए ग्रेटर देन ए है, इसका मतलब P one greater than P two होगा। ये क्वांटिटी पॉजिटिव है, ये तो वैसे ही पॉजिटिव है, तो P one greater than P two, P one greater than P two है, इसका मतलब यहाँ वेलोसिटी कम है तो यहाँ प्रेशर ज़्यादा है, जहाँ वेलोसिटी, क्योंकि V one velocity is less than V two, तो ये एक पॉइंट हमारे पास में निकल के आ रहा है कि जहाँ वेलोसिटी कम वहाँ प्रेशर ज़्यादा, जहाँ वेलोसिटी कम वहाँ प्रेशर ज़्यादा, जहाँ वेलोसिटी कम वहाँ प्रेशर ज़्यादा, यहाँ वेलोसिटी कम यहाँ प्रेशर ज़्यादा। इस वजह से इसका जो लेवल है वो थोड़ा नीचे, इसका लेवल थोड़ा ऊपर है। और ये जो प्रेशर का डिफरेंस है वो क्या है, रो जी एच, ठीक है, इसको रो जी एच भी अपने लिख सकते हैं, रो एम जी एच, क्योंकि यहाँ लिक्विड डेंसिटी है रो एम, तो ये प्रेशर का डिफरेंस यहाँ मेजर कर सकते हैं अपने रो एम जी एच, तो half rho V one square, तो यहाँ से वी वन की वैल्यू अपने निकाल लेंगे। तो वी वन जो लिक्विड फ्लो है उसका रेट अपने यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। रो एम हमें पता होना चाहिए, रो हमें पता होना चाहिए, वी वन अपने को फाइंड आउट करना है, ए और ए स्मॉल ए हमें पता होना चाहिए, और ये लेवल डिफरेंस ये तो अपने को पता लग ही जाएगा मीटर के अंदर, वेंचुरीमीटर के अंदर, ठीक है। तो यहाँ से अपने कैलकुलेट कर सकते हैं वी वन. बट एक पॉइंट यहाँ याद रखना है तुम्हें कि जहाँ पर वेलोसिटी कम होगी वहाँ प्रेशर ज़्यादा होगा। इसका अपने यूज़ करते हैं bernouilli principal में। bernouilli principal की जो एप्लीकेशन है, जैसे अपने बॉल स्पिन करवाते हैं, स्पिनिंग ऑफ बॉल, वहाँ bernouilli principal यूज होता है। स्पिनिंग ऑफ बॉल में क्या होता है, जैसे बॉल को अपने स्पिन करवाएं, ये बॉल है, इसको अपने इस टाइप से स्पिन करवाएं, इस टाइप से फेंके बॉल को स्पिन करवाएं। एक्चुअल में यदि बॉल को स्पिन ना करवाएं तो बॉल कहाँ गिरती, मान लो यहाँ गिरती बॉल। यदि बॉल को अपने स्पिन ना करवाते तो बॉल यहाँ गिरती। बॉल को इस टाइप से स्पिन करवाने की वजह से क्या हुआ, यहाँ एक एक्स्ट्रा वेलोसिटी होगी और जो एयर है वो पीछे की तरफ जा रही है, ठीक है, तो यहाँ जो स्पिनिंग की वजह से बॉल, यहाँ वेलोसिटी दोनों अपोजिट डायरेक्शन में, स्पिनिंग वेलोसिटी, बॉल की स्पिनिंग वेलोसिटी और एयर की जो वेलोसिटी वो अपोजिट डायरेक्शन में, तो ऊपर वेलोसिटी कम हो जाती है और नीचे वेलोसिटी सेम डायरेक्शन में है तो नीचे वेलोसिटी बढ़ जाती है, वेलोसिटी बढ़ जाती है। जहाँ वेलोसिटी कम वहाँ प्रेशर ज़्यादा, जहाँ वेलोसिटी कम वहाँ प्रेशर ज़्यादा, वहाँ पर ऊपर प्रेशर ज़्यादा नीचे प्रेशर कम, तो बॉल है वो यहाँ ड्रॉप होने की वजह से पहले ही ड्रॉप हो जाएगी यदि अपने इस टाइप से स्पिन करवाएँ, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में उसको ऐसे स्पिन करवाते हुए फेंके तो बॉल एक तो एक तो डायरेक्ट फेंको बॉल को सेम फोर्स से, तो बॉल जहाँ गिरनी चाहिए उससे पहले ही गिर जाएगी। ठीक है, मैग्नस इफेक्ट कह देते हैं इसको। और यदि अपने बॉल को इस टाइप से उल्टा स्पिन करवाएँ एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो एयर भी इस तरफ जा रही है, ऊपर भी इस तरफ वेलोसिटी, ऊपर वेलोसिटी बढ़ जाएगी, नीचे वेलोसिटी कम हो जाएगी, यहाँ वेलोसिटी बढ़ जाएगी, यहाँ वेलोसिटी कम हो जाएगी, जहाँ वेलोसिटी बढ़ जाएगी वहाँ प्रेशर कम, यहाँ प्रेशर ज़्यादा, नीचे से प्रेशर बढ़ जाएगा तो बॉल लिफ्ट कर जाएगी, तो वो थोड़ा आगे जाके गिरेगी। गिरनी यहाँ चाहिए लेकिन आगे गिरेगी यदि एंटी क्लॉकवाइज अपने उसको रोटेट करवाएं। यदि उसको क्लॉकवाइज रोटेट करवाएँ तो पहले ही गिर जाएगी, क्लॉकवाइज में बॉल पहले गिर जाएगी और एंटी क्लॉकवाइज में बॉल बाद में गिरेगी, आगे गिरेगी थोड़ा सा, मैग्नस इफेक्ट कह देते हैं। ठीक है, जो प्लेन उड़ता है हवा में वो भी तुम्हें पता है कि कैसे उड़ता है। ठीक है, नीचे से प्रेशर बढ़ जाता है, उसके प्लेन की जो, जो उसका वो शेप होती है वो इस टाइप से बनाई होती है कि नीचे प्रेशर बढ़ जाता है, नीचे प्रेशर बढ़ेगा तो वो हवा में लिफ्ट कर जाता है। बस ये रीज़न है इसका, और कोई रीज़न नहीं है। ठीक है, ये तुम्हें पता है ऑटोमेटिकली। क्लियर है यहाँ तक? नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट हमारे पास में viscosity. Viscosity viscosity basically एक टाइप से फ्रिक्शनल फोर्स है बिटवीन लिक्विड सरफेस। देखो ये लिक्विड है तो इसकी बहुत सारी सरफेस होगी, एक लेयर, दूसरी लेयर, तीसरी लेयर, चौथी लेयर, पांचवी लेयर, छठी लेयर, सातवीं लेयर, ऐसे इस टाइप से बहुत सारी लेयर है। तो ऊपर से कोई किसी लेयर पे तुम फोर्स लगाओगे तो ऊपर वाली लेयर जब मूव करेगी तो इन दोनों लेयर के बीच में जो मॉलिक्यूल है, पार्टिकल है, उनके बीच में कोहेसिव फोर्स लग रहा है। उस फोर्स की वजह से इस लेयर के साथ में ये लेयर भी ड्रैग होगी, इस लेयर की वजह से ये लेयर भी ड्रैग होगी, इस लेयर की वजह से ये लेयर, ऐसे करके नीचे वाली लेयर भी ड्रैग होगी। तो इनके बीच में एक फोर्स लगेगा जो एक दूसरे की लेयर को ड्रैग करने की कोशिश करें, जिसको अपने विस्कस फोर्स कहते हैं, जिसकी वजह से ये लेयर नीचे तक की लेयर है वो ड्रैग हो जाएगी। इसके अपने विस्कस फोर्स कहते हैं और इसको अपने मेजर करते हैं viscosity से। इस प्रॉपर्टी को, लिक्विड की ये जो प्रॉपर्टी है, जो विस्कस फोर्स जिस वजह से अप्लाई होता है, इसको अपने कह देते हैं viscosity. Viscosity का जो फॉर्मूला होता है, मान लो हमने ऊपर वाले सरफेस को डिस्प्लेस किया, ऊपर वाले सरफेस को अपने इस टाइप से डिस्प्लेस कर देते हैं, मान लो इस टाइप से, तो नीचे वाले सरफेस पे कुछ डिस्प्लेस होगी, ऊपर वाले सरफेस को ज़्यादा डिस्प्लेस होगी, नीचे नीचे जाते जाएँगे तो लास्ट वाली सरफेस बिल्कुल भी डिस्प्लेस नहीं होगी। ठीक है, तो कुछ इस टाइप से लिक्विड की सरफेस को हमने डिस्प्लेस कर दिया।
क्लियर है? तो यहाँ पे हमने एक फोर्स लगाया, उस फोर्स की वजह से जिसको अपने कहते हैं शेयरिंग स्ट्रेस, शेयरिंग स्ट्रेस हमने अप्लाई किया किसी लेयर पे, शेयरिंग स्ट्रेस कितना अप्लाई किया, फोर्स पर यूनिट एरिया, एक स्ट्रेस अप्लाई, इसकी वजह से एक स्ट्रेन प्रोड्यूस हुआ। स्ट्रेन क्या होता है, कितनी डिस्प्लेसमेंट हुई और इसकी लेंथ कितनी है, तो एक्स बाय एल। तो जो कोफिशिएंट ऑफ viscosity होगी वो होगा force per unit area shearing stress upon strain per unit time. ये हमारे पास में विस्कोस कोफिशिएंट ऑफ viscosity का फॉर्मूला होगा। तो ये होगा F by A strain by L into T, X by T को वेलोसिटी लिख देंगे, F by A into velocity into L, ऊपर एल चला जाएगा तो F L by A V. ये हमारे पास में कोफिशिएंट ऑफ viscosity होगा। ठीक है, एफ फोर्स जो टेंजेंशियल फोर्स अपने अप्लाई कर रहे हैं, ए एरिया लिक्विड सरफेस का जो एरिया जिस एरिया पे अपने अप्लाई कर रहे हैं, एल है उसकी जो टोटल डेप्थ है, और वी है उसकी हमारे पास में वेलोसिटी, किस वेलोसिटी से लिक्विड है वो जो सबसे ऊपर वाली लेयर है किस वेलोसिटी से ड्रैग हुई है। ठीक है, ये viscosity. अब यहाँ पे देखो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, लिक्विड के लिए टेम्परेचर डिपेंडेंट viscosity और प्रेशर डिपेंडेंट viscosity क्या होगी, और गैसेस के लिए टेम्परेचर और प्रेशर पर viscosity किस टाइप से डिपेंड करती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, डायरेक्ट एमएसक्यू टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है, लिख लो इसको, लिख लो। क्या है, यदि टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं, पहले अपने बात करते हैं फॉर लिक्विड के लिए, फॉर लिक्विड इसको लिख लो, टेम्परेचर को इंक्रीज करने पर, टेम्परेचर को इंक्रीज करने पर viscosity, viscosity डिक्रीज करती है। Most important point for liquid, temperature को इंक्रीज करने पर viscosity डिक्रीज करती है, क्योंकि टेम्परेचर को इंक्रीज करने पर जो मॉलिक्यूल के बीच में कोहेसिव फोर्स है वो डिक्रीज करता है, due to, due to weakness, due to weakness of, weakness in cohesive force. जो मॉलिक्यूल के बीच में कोहेसिव फोर्स है वो डिक्रीज करता है तो viscosity डिक्रीज करेगी फॉर लिक्विड। फॉर गैसेस की बात करें, फॉर गैसेस, गैसेस की बात करें टेम्परेचर इंक्रीज करने पर viscosity इंक्रीज करती है due to randomness, due to randomness, kinetic randomness बढ़ जाती है, रैंडमनेस बढ़ जाती है तो viscosity बढ़ जाती है। ये दोनों पॉइंट याद रखने हैं। अब बात करते हैं प्रेशर की। फॉर लिक्विड प्रेशर को यदि अपने इंक्रीज करें तो viscosity इंक्रीज होती है, viscosity इंक्रीज होती है। प्रेशर को इंक्रीज करने पर viscosity इंक्रीज होती है फॉर लिक्विड, बट वाटर के लिए प्रेशर को इंक्रीज करने पर viscosity डिक्रीज होती है for few hundred atmospheric pressure, कुछ प्रेशर तक फॉर वाटर। ये एक्सेप्शनल केस है, ये तो होता ही होता है, एक्सेप्शनल केस है, एक्सेप्शनल केस। प्रेशर को इंक्रीज करने पर viscosity डिक्रीज होती है for few hundred of atmospheric pressure, for few hundred atmospheric pressure for liquid, for liquid. ये एक अलग केस तुम्हें याद रखना। वैसे तो ये होता है इन जनरल लिक्विड के लिए, ओनली लिक्विड के लिए पूछा जाए, ये एक्सेप्शनल केस में प्रेशर इंक्रीज करने पर viscosity डिक्रीज होती है क्योंकि डेंसिटी में फर्क होता है उसके, few hundred atmospheric pressure for liquid नहीं वाटर, फॉर वाटर, लिक्विड नहीं वाटर, लिक्विड तो वो है वाटर, वाटर के लिए, ठीक है, लिक्विड के लिए। अब गैस के लिए बात करें, for gases viscosity independent of pressure, for gases viscosity independent of, independent of pressure, but बहुत ज़्यादा लो और बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर पे प्रोपोर्शनल होती है। ये तो in for gases viscosity independent of temperature, but exceptional case ये है, but for very low and very high temperature, very high temperature viscous pressure, pressure is proportional to viscosity. ये कुछ पॉइंट है जो तुम्हें याद रखने हैं, एमएसक्यू टाइप के क्वेश्चन में पूछा जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अपने डिस्कस करते हैं stokes law, ये नोट करो एक बार। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं stokes law. Stokes law देखो, stokes law हमें क्या कहता है? stokes law हमें ये कहता है viscous force experience by a body moving through a fluid. जो विस्कस फोर्स लगेगा, कोई बॉडी है, मान लो ये ऑब्जेक्ट है, ये हमारे पास में लिक्विड है या कोई भी हाई, हाई डेंसिटी लिक्विड है, ऑयल हो सकता है, कोई ग्रीस हो सकती है, ग्लिसरीन हो सकती है, कुछ भी ऐसा एक्सपेरिमेंट भी अपने करते हैं लैब में, और इसके अंदर कोई ऑब्जेक्ट, कोई आयरन बॉल है जिसको ड्रॉप किया जाता है, तो इस पे जो विस्कस फोर्स लगता है, viscous force experienced by the Viscous force experience by the object in a liquid जिसमें वो फॉल कर रहा है, viscous force experience by a body moving through fluid is six pi eta A V, six pi eta A V, ये फोर्स लगता है यदि वो ऑब्जेक्ट हमारे पास में स्फेरिकल ऑब्जेक्ट है तो ईटा हमारे पास में viscosity कोफिशिएंट होगा, viscosity कोफिशिएंट, ए हमारे पास में उसकी रेडियस होगी या उसका यदि वो क्यूब है तो उसकी साइड होगी, वी उसकी वेलोसिटी होगी, किस वेलोसिटी से वो नीचे की तरफ मूव कर रहा है। तो किसके प्रोपोर्शनल है जो विस्कस फोर्स है वो वेलोसिटी के नेगेटिव साइन के प्रोपोर्शनल है। इसका मतलब जितनी हाई वेलोसिटी से ड्रॉप करेगा उतना विस्कस फोर्स ऊपर के डायरेक्शन में लगेगा। विस्कस फोर्स हमेशा ऊपर की डायरेक्शन, वेलोसिटी के अपोजिट डायरेक्शन में हमेशा लगता है, ठीक है। और वो रेडियस पे भी डिपेंड करता है, बॉल की रेडियस जितना ज़्यादा बड़ा ऑब्जेक्ट होगा रेडियस जितनी ज़्यादा होगी आ, उस पर उसका उतना ज़्यादा विस्कस फोर्स लगता है। इसी वजह से जो हैवी रेन ड्रॉप होती है उन पर विस्कस फोर्स सबसे ज़्यादा लगता है क्योंकि उनका एरिया बढ़ जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं अपने terminal velocity की, ठीक है, ये याद रखना फॉर्मूला। नेक्स्ट terminal velocity, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसी से ही रिलेटेड है terminal velocity. अब देखो आर्किमिडीज प्रिंसिपल भी यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास। जैसे हमारे पास में कोई लिक्विड है, इस लिक्विड में कोई ऑब्जेक्ट एम मास का फॉल कर रहा है, दैट इज आर लिक्विड जिसकी रो डेंसिटी है, रो डेंसिटी, और इसमें लिक्विड में कोई एम मास का ऑब्जेक्ट फॉल कर रहा है, तो फॉल कर रहा है तो इसका एक खुद का वेट है नीचे एम जी या सिग्मा के टर्म में लिख सकते हो, सिग्मा जी और वी, इसका वॉल्यूम we है मान लो, इसका वॉल्यूम we ले लो या वी की जगह कुछ भी ले सकते, ए क्यूब ले लो या four by three pi r cube ले लो, इसका एम जी की जगह सिग्मा, सिग्मा वॉल्यूम है इसका four by three pi a cube into g, ये भी ले सकते हो या कुछ भी वॉल्यूम हो वो ले सकते हो। नीचे वेट की वजह से नीचे जा रहा है, एक तो इस पे लग रहा है क्योंकि लिक्विड के अंदर फ्लो कर रहा है आर्किमिडीज प्रिंसिपल से, एक तो इस पे लग रहा है अपथ्रस्ट फोर्स, अपथ्रस्ट फोर्स, और अपथ्रस्ट फोर्स की वैल्यू कम है तभी तो ये नीचे डूब रहा है। अपथ्रस्ट फोर्स की वैल्यू इसके वेट से कम है तभी तो नीचे की तरफ सिंक कर रहा है वाटर के अंदर। सिंक करता हुआ जब ये नीचे की तरफ जाएगा इसकी वेलोसिटी बढ़ती जाएगी ड्यू टू ग्रेविटी। जब वेलोसिटी बढ़ेगी तो इस पर ऊपर की तरफ एक और फोर्स लग रहा है, that is viscous force, six pi, six pi eta A V, V velocity है उसकी।
ठीक है, तो एक और फोर्स लग रहा है, तो ऊपर दो फोर्स है, नीचे एक फोर्स है, तो इनका मैग्नीट्यूड की बात करें तो नीचे वाला फोर्स ऊपर वाले दोनों फोर्स जब बैलेंस कर लेगा तो इसकी वेलोसिटी कांस्टेंट हो जाएगी, टोटल फोर्स जीरो हो जाएगा, तो वेलोसिटी कांस्टेंट हो जाएगी जिसे अपने कहेंगे terminal velocity. तो ऊपर कौन कौन से फोर्स है, एक तो six pi eta A V, और किस वेलोसिटी पर, terminal velocity लिख देते हैं इसको। और अपथ्रस्ट फोर्स हमारे पास में क्या, अपथ्रस्ट फोर्स है rho V G, V volume है यहाँ पे, ठीक है, रो वी, वी वॉल्यूम को अपने टाउ से लिख लो, rho tau g, tau volume है, ठीक है, rho tau g, tau is volume displaced, volume displaced by object, क्योंकि वी वेलोसिटी ले लिया हमने तो वॉल्यूम को हमने टाउ ले लिया, rho tau g, rho is the density of liquid, ठीक है, इक्वल टू, ये किसके फोर्स के इक्वल है, सिग्मा टाउ, टाउ इसका वॉल्यूम इंटू जी। तो यहाँ से terminal velocity निकाल सकते हैं, terminal velocity तो six pi eta A V, eta A V T, sigma minus rho tau g, या सिग्मा कॉमन ले लिया या रो कॉमन ले लिया, sigma tau g one minus rho by sigma. तो ये हमारे पास में six pi eta A V T आ जाए। तो यहाँ से terminal velocity अपने कैलकुलेट कर सकते हो, बाकी वॉल्यूम को four by three pi r cube भी लिख सकते हो, sigma into four by three pi a cube into g one minus rho by sigma, इस टाइप से लिख सकते हो, या सिग्मा को अंदर ही ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, four by three pi a cube g sigma minus rho, ठीक है, six pi eta A V, A V T, A से एक कैंसिल कर दो, एक ए स्क्वायर आ जाएगा। तो यहाँ से terminal velocity अपने कैलकुलेट कर सकते हैं। terminal velocity यहाँ से निकाल लो, क्या आएगी terminal velocity, मैं डायरेक्ट फॉर्मूला लिख रहा हूँ terminal velocity का, two by nine A square by eta, A square by eta, two by nine A square by eta, एक सेकेंड, ठीक है, A square by eta rho minus sigma minus rho. अब ये डेंसिटी याद रखना किस किस की डेंसिटी है, sigma is the density of object, rho is the density of water, sigma is greater than rho, sigma is greater than rho, क्योंकि सिग्मा ऑब्जेक्ट की डेंसिटी है। तो ये terminal velocity होगी, ये फॉर्मूला याद रखना है। और ये कांस्टेंट वेलोसिटी होगी क्योंकि यहाँ पे फोर्स बैलेंस हो जाएंगे, जो ऑब्जेक्ट का वेट है वो विस्कस फोर्स और अपथ्रस्ट फोर्स उसको बैलेंस कर लेगा। तो एक वो, क्योंकि नेट फोर्स जीरो हो जाएगा, नेट फोर्स जीरो हो जाएगा तो एक्सेलरेशन जीरो हो जाएगा, तो वेलोसिटी कांस्टेंट हो जाएगी, तो वो terminal velocity उसको कहेंगे अपने, ठीक है, क्लियर है।
क्लियर है। अब अपने रेंज वेलोसिटी ऑफ इफ्लक्स हमने निकाला था ना, उसमें हमने एक रेंज नहीं निकाला, वाटर कितनी रेंज तक जाएगा वो भी अपने निकाल लेते हैं। तो देखो नेक्स्ट अपने डिस्कस करते हैं इसमें थोड़ा वेलोसिटी ऑफ इफ्लक्स में अपने एक एक चीज़ और डिस्कस करते हैं, अपने रेंज डिस्कस करते हैं इसमें ना। वेलोसिटी ऑफ इफ्लक्स हमने कैलकुलेट किया था, लेट्स से ये हमारे पास में कंटेनर है, ये एक फॉर्मूला तुम्हें ये एक कैलकुलेशन पता होनी चाहिए। ये ऑरिफिस है, ये सरफेस है हमारे पास में, ठीक है, और यहाँ से वाटर ड्रॉप कर रहा है, तो ये रेंज कितनी होगी, ये एक्स। रेंज निकालने के लिए हमें सबसे पहले हमें वेलोसिटी पता होनी चाहिए, वी वेलोसिटी, और यदि हमें यहाँ पे यहाँ से यहाँ तक का टाइम पता होगा तो अपने रेंज निकाल सकते हैं। वेलोसिटी हमने निकाली हुई है, वेलोसिटी फिर से निकाल सकते हो। लेट्स से यहाँ प्रेशर पी नॉट है क्योंकि ओपन है ये सरफेस, यहाँ पे प्रेशर पी नॉट है, और ये डेप्थ एच मान लो और ये कैपिटल एच मान लो, ये मान लिया हमने, ठीक है। रेफरेंस कहीं भी ले लो, यहाँ रेफरेंस ले लो, ये रेफरेंस है हमारा, तो bernouilli theorem P naught plus ये वेलोसिटी जीरो है तो zero plus rho g rho g small h, P naught plus half rho half rho v square, यहाँ वेलोसिटी we है प्लस जीरो, ठीक है। ये पी नॉट से पी नॉट कैंसिल, रो से रो कैंसिल, तो वी आ जाएगा रूट टू जी एच, ये वेलोसिटी हो जाएगी यदि हमारे पास में ओपन कंटेनर है और इसका एरिया बहुत ज़्यादा लार्ज है। कई बार ये वेलोसिटी भी दे देगा, कई बार ये ऐसा नहीं देगा कि ला, ये ला, एरिया लार्ज और वेलोसिटी बहुत ज़्यादा स्मॉल है, ये हमेशा नहीं होगा। कई बार वो इसकी वेलोसिटी भी दे देगा, वो टू मीटर पर सेकंड से पानी है या टू सेंटीमीटर पर सेकंड से पानी नीचे की तरफ जा रहा है, तो फिर यहाँ पे half rho V two square आ जाएगा। यहाँ पे तो अभी हमने जीरो ले लिया, पर जीरो हमेशा जीरो नहीं होगा, वो कई बार वो क्वेश्चन में दे देगा, तो वो तुम्हें फिर पुट करना होगा उसके अकॉर्डिंग। टाइम कितना लगेगा इसको यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में, ये जो डिस्टेंस है वो कितनी है, एच माइनस एच, ठीक है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक डिस्प्लेसमेंट, वाई डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट कितनी, एच माइनस एच, और वाई डायरेक्शन में इनिशियल वेलोसिटी है जीरो, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट वाई इक्वल टू क्या होती है हमारे पास में, half A T square, U U X या V X plus half A half A Y T square, ये हमारे पास में इक्वेशन ऑफ मोशन है। कितनी डिस्टेंस है, H minus H displacement, initial velocity Y direction में zero, half G T square, तो टी कितना आ जाएगा, two H minus H upon G, तो रूट में आ जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारे पास। तो एक्स कितना आ जाएगा, टू जी एच और ये आ जाएगा two H minus H upon G, root में जी से जी कैंसिल हो जाएगा, टू बाहर आ जाएगा, एच माइनस एच एच, ये आ जाएगा हमारे पास में। ठीक है, क्लियर है, यहाँ तक क्लियर है सभी को। ये हमारे पास में रेंज आ जाएगी, और रेंज कब मैक्सिमम होगी वो भी अपने फाइंड आउट कर सकते हैं कि ओरिफिस, ये जो ओरिफिस लिया है हमने, ये जो होल है, ये किस पोजीशन पे रखेंगे रेंज मैक्सिमम। मैक्सिमम रेंज के लिए इसको डिफ्रेंशिएट कर दो D x by D H और जीरो के इक्वल पुट कर दो। D x by D H करके जीरो के इक्वल पुट करने पर एच आएगा H by two, capital H by two. मतलब रेंज को मैक्सिमम रखने के लिए हमें ओरिफिस को सेंटर में रखना पड़ेगा, तब रेंज मैक्सिमम होगी। और कितनी मैक्सिमम रेंज होगी, एक्स मैक्सिमम वो निकाल सकते हो, two H minus H into H, तो two H minus H by two, H की जगह एच बाई टू रख दो, एच बाई टू, तो two H minus H by two, H by two, तो एच स्क्वायर का एच आ जाएगा, नीचे टू आ जाएगा, तो रेंज मैक्सिमम कितनी होगी, एच होगी। मैक्सिमम रेंज ही हमारे पास में एच आएगी। जितनी यदि हमने इसकी जो लेवल भरा हुआ है, पानी का लेवल, वो कैपिटल एच है और ओरिफिस को हमने सेंटर पे किया है, तो ये रेंज कितनी जाएगी, ये एच जाएगी, मैक्सिमम रेंज। ठीक है, एच होगी हमारे पास में। तो ये भी तुम्हें एक पॉइंट है वो याद रखना है। क्लियर है यहाँ तक। यदि अपने दो ओरिफिस करें, एक हमने लेट्स से एच डेप्थ पे कर दिया और दूसरा ओरिफिस हमने लेट्स से वाई डेप्थ पे कर दिया, ठीक है, तो दोनों ओरिफिस कहाँ होने चाहिए कि रेंज सेम हो। लेट्स से हमने ये एक प्रॉब्लम भी दी होती है कई बार एग्जाम में, एक ओरिफिस हमने यहाँ कर दिया, एक यहाँ कर दिया, ये पानी का लेवल है मान लो, ठीक है, यहाँ तक, यहाँ तक पानी भरा हुआ है, यहाँ तक। एक ओरिफिस हमने एच डेप्थ पे कर दिया और एक हमने वाई डेप्थ पे कर दिया, और ये टोटल एच है, कैपिटल एच लेवल, ये मान लो, ठीक है। तो ये पानी यहाँ गिरेगा और ये पानी भी यदि यहाँ गिरे, दोनों सेम रेंज पे गिरे, एक्स की वैल्यू यदि दोनों के लिए सेम हो, तो ये दोनों ओरिफिस की क्या पोजीशन होगी, एच तो हमें पता है, वाई की क्या पोजीशन होगी, वाई क्या होगा वो हम फाइंड आउट करना है। तो एक्स क्या है हमारे पास में, रेंज क्या है, रेंज हमने निकाली हुई है, ये रही range two H minus H H, तो रेंज सेम है, रेंज सेम है, तो इसके लिए भी रेंज सेम, और ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, वाई, ये वाई है हमारे पास में, तो टू H minus H H first orifice के लिए रेंज, सेकंड ऑरिफिस के लिए two H minus Y into Y, two से two cancel, root root cancel कर दो, H minus H H, H minus Y Y. तो यहाँ से वाई की वैल्यू तुम्हें कैलकुलेट करनी है। यहाँ से जो वाई की वैल्यू आएगी वो दो वैल्यू आएगी, एक तो आएगा वाई हमारे पास में एच और एक आएगा एच माइनस एच, एक तो आएगा वाई एच और एक आएगा एच माइनस एच। तो वाई एक तो यहाँ होगा, एक होल यहाँ होगा, एक होल यहाँ होगा, तो रेंज सेम होगी। ये डिस्टेंस कितनी है, एच माइनस एच, और एच माइनस एच मतलब नीचे से भी ये एच डायरेक्शन में है, एच हाइट पे है। तो मतलब यहाँ से ये समझ में आ रहा है कि यदि दोनों होल को नीचे से भी एच हाइट पे और ऊपर के लेवल से भी एच डेप्थ पे यदि दो ऑरिफिस करें तो उनकी जो रेंज है वो सेम होगी। ऊपर से भी एच डेप्थ पे, नीचे से भी एच हाइट पे यदि दो ऑरिफिस करें तो उनकी रेंज सेम होगी और टोटल डिस्टेंस एच है। और यदि एच ही टू एच के बराबर है तो फिर वो दोनों कोइंसाइड कर जाएंगे ऑरिफिस। ठीक है, क्लियर है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तुम्हें याद रखना है। बस यही है इसमें जो भी फॉर्मूले थ्योरी है। अब इसकी प्रॉब्लम करते हैं, जो भी फॉर्मूला थ्योरी है बस यही है इसमें, इतना ही प्रॉब्लम डिस्कस करते हैं। इसलिए जो iit jam में पूछी गई है मैं वो ही डिस्कस करूंगा सिर्फ प्रॉब्लम, बाकी तुम और ट्राई कर लेना। ठीक है, तुमने पढ़ा होगा कंप्लीट कोर्स, तो जितनी भी प्रॉब्लम और तुमने की है वो एक बार ज़रूर देख लेना। ठीक है, ट्राई मत करना चाहिए, एक बार गो थ्रू कर लेना जितने भी तुमने पहले असाइनमेंट वगैरह में सॉल्व की होगी या डीपीपी में सॉल्व की होगी, वो सारी प्रॉब्लम एक बार देख लेना। ठीक है, एक बार मतलब इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वाली तो ज़रूर देख लेना, सारी ना देख पाओ तो, लेकिन यहाँ मैं सिर्फ जैम वाली कर रहा हूँ, इससे एक आइडिया लग जाएगा कि जैम में किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तुमसे। ठीक है, तो एक आइडिया मिल जाए तुम्हें कंप्लीट कि हमें हाँ किस टाइप से हमें फॉर्मूले याद रखने हैं, किस टाइप से हमें रिवीजन करना है। तो ये एक टाइप से रिवीजन कोर्स ही मान के चलो। ठीक है, रिवीजन कोर्स ही है ये एक टाइप से, तो तुम्हें आइडिया लग जाएगा कि कौन कौन से फॉर्मूले याद रखने हैं। जो मैंने सारे लिखवाए हैं वो सारे फॉर्मूले इंपॉर्टेंट है, वो तुम्हें याद रखने हैं। ठीक है, अब अपने डिस्कस करते हैं इसकी प्रॉब्लम। देखो प्रॉब्लम डिस्कस करते हैं अपने। फर्स्ट प्रॉब्लम देखो, ये 2023 की प्रॉब्लम है, लेटेस्ट iit jam two, uh, 2023 में पूछी गई है। फर्स्ट क्वेश्चन देखो हमारे पास में क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन देखो, Which of the following statement about viscosity of a dilute ideal gas is correct? Ideal gas के लिए, गैस की अपने बात कर रहे हैं तो उसके लिए जो viscosity है कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। गैस में मैंने कहा था देखो, अ, कि जो viscosity है टेम्परेचर के साथ में viscosity, टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो viscosity बढ़ेगी।
गैस के लिए, फॉर आइडियल गैस, गैस के लिए टेम्परेचर बढ़ाएंगे, टेम्परेचर इंक्रीज करने पर क्योंकि मोशन बढ़ता है पार्टिकल का तो viscosity इंक्रीज करती है, तो फर्स्ट ऑप्शन तो गलत ऑप्शन है हमारे पास में। It is independent of temperature, ये भी नहीं हो सकता, टेम्परेचर पे डिपेंड करती है। It increase with increasing pressure at a fix temperature, fix temperature पे जब अपने बात करें तो ये कह रहा है प्रेशर के साथ में ये इंक्रीज करती है, लेकिन हमने ये कहा था कि गैस के लिए ये इंडिपेंडेंट ऑफ प्रेशर होगी, यदि बहुत लो प्रेशर और बहुत हाई प्रेशर हो तब जाके ये इंक्रीज करेगी, तो ये ऑप्शन भी गलत है। It is independent of pressure, ये ऑप्शन सही ऑप्शन है। It is independent of pressure at a fix temperature, तो D option only correct option होगा। ठीक है, करेक्ट है यहाँ तक। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो हमारे पास में क्या है, second question, a water from a tank is flowing down through a hole. एक वाटर टैंक है, a hole at its bottom with velocity 5 metre per second square per second. If the this water falls on a flat surface kept below hole at a distance 0.1 meter, 0.1 meter distance पे ये रखा है, and spreads horizontally, और horizontally spread हो जाता है। The pressure कितना लगेगा इस पे, प्रेशर हमें निकालना है। प्रेशर निकालने के लिए फोर्स निकाल सकते हैं, फोर्स होता है pressure per unit area. Force कैसे निकालें, फोर्स निकालने के लिए हमें फोर्स होता है हमारे पास में मोमेंटम में change dp by D T, ठीक है, यहाँ से अपने फोर्स निकाल सकते हैं। कंटिन्यूटी इक्वेशन से नहीं निकलेगा ये प्रेशर, जो हमारे पास में ये जो प्रेशर है कंटिन्यूटी इक्वेशन यूज़ करके नहीं निकाल सकते अपने, क्योंकि एरिया नहीं दिया ऑरिफिस का और नीचे वाला एरिया भी नहीं दिया हमें, तो डायरेक्ट हमें करना होगा ये क्वेश्चन। तो फाइनल मोमेंटम, इस पे जो मोमेंटम लग रहा है, initial momentum, final momentum P two, initial momentum P one. Initial momentum तो कुछ है ही नहीं इस पे जो एग्जैक्ट हो रहा है, क्योंकि वाटर तो यहाँ से ड्रॉप करना स्टार्ट हुआ है, तो इनिशियली तो कुछ नहीं है ना, जीरो टाइम पे, टी इक्वल टू जीरो टाइम पे तो कुछ नहीं है, यहाँ पे कोई प्रेशर नहीं है, तो कुछ टाइम के बाद में प्रेशर एग्जर्ट होना स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, तो ये इनिशियल मोमेंटम जीरो और ये time period final momentum P two लिख दो, टाइम पीरियड को टी लिख दो, तो पी टू कितना आ जाएगा हमारे पास में, कितना टाइम लगा उसको, और पी टू कितना आ जाएगा, P two momentum M into mass into velocity, final velocity. जब ये यहाँ पे वाटर टच करेगा तो उसकी वेलोसिटी we to, we to कितना होता है, U one, U plus टू जी एच, यही होती है velocity, final velocity, U V two square U square plus two G H, third equation of motion से। तो इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, फाइव का whole square plus two into nine point eight, और कितनी width zero point one metre distance move कर रहा है, तो ट्वेंटी सिक्स पॉइंट नाइन सिक्स ये वी स्क्वायर आ जाएगा हमारे पास में। तो, तो मास कितना आ जाएगा, मास रो डेंसिटी एरिया मान लो ए एरिया में ये स्प्रेड हो जाता है और डिस्टेंस है एच, तो ए डिस्टेंस को एच ले लो, एच और रो ए एच, ये तो मास हो गया कितना उस पर लग रहा है, वी टू है twenty six point nine six upon time period T, तो एच बाई टी को भी वेलोसिटी लिख देंगे अपने, हाँ एच बाई टी को भी एच बाई टी, ये एच है और टोटल टाइम कितना लगा, तो ये भी वेलोसिटी है हमारे पास में, तो ये सॉरी ये वी स्क्वायर नहीं, ये, ये रूट आएगा, root twenty six point nine six, तो रो ए ये वी आ जाएगा, ये root twenty six point nine six, ये वी भी सेम ही है twenty six point nine six, तो रो ए ये ट्वेंटी सिक्स पॉइंट नाइन सिक्स आ जाएगा। और ये तो आ गया फोर्स, प्रेशर निकालना तो एरिया से डिवाइड करो तो एरिया से एरिया कैंसिल हो जाएगा, रो, रो है वन थाउजेंड तो वो किलो में हो जाएगा, तो आंसर हमारे पास में ही आ जाएगा ट्वेंटी सेवन। इस टाइप से हमें करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, an object of density rho, एक ऑब्जेक्ट है density rho is floating in a liquid with seventy five percent of its volume submerged, तो सेवेंटी फाइव परसेंट इसका वॉल्यूम है वो अंदर है इसके ऑब्जेक्ट के, ठीक है। The density of the liquid, इसकी लिक्विड की डेंसिटी, इसकी डेंसिटी है रो, लिक्विड की डेंसिटी मान लो सिग्मा मान ली हमने, ठीक है। तो इसका सेवेंटी फाइव परसेंट वॉल्यूम इसके अंदर है। आर्किमिडीज प्रिंसिपल यूज करना है, मतलब दोनों फोर्स बैलेंस हो रहे होंगे ना, इसका वॉल्यूम लेट्स से वी है, वी का सेवेंटी फाइव परसेंट अंदर है, इसके अंदर डूबा हुआ है, तो वाटर डिस्प्लेस कितना हुआ, वाटर डिस्प्लेस कितना हुआ, वाटर डिस्प्लेस हुआ हमारे पास में, इसका वेट कितना है एम जी, और वो किसके इक्वल है, अब थ्रस्ट फोर्स के बैलेंस कर रहे हैं दोनों, अब थ्रस्ट फोर्स के एम जी है रो, इसका वॉल्यूम वी इंटू जी, रो इसकी इसकी डेंसिटी, इसका वॉल्यूम, इसका पूरे का वॉल्यूम, क्योंकि ये जो वेट है इसके पूरे वॉल्यूम की वजह से है ना, ग्रेविटेशनल जो वेट है वो तो पूरे वॉल्यूम की वजह से ही है रो वी जी। और अब थ्रस्ट फोर्स है हमारे पास में सिग्मा, और वॉल्यूम है कितना डूबा हुआ है thirty seventy five percent, V into seventy five by hundred, इतना डूबा हुआ है, इतना वॉल्यूम वाटर ने डिस्प्लेस कर दिया, ठीक है, इंटू जी।
तो कितना आ गया, वी से वी कैंसिल कर दो, जी से जी कैंसिल कर दो, तो सिग्मा कितना आ गया, रो हंड्रेड अपॉन सेवेंटी फाइव, तो चार तीन, four by three rho, four by three rho, A option correct option होगा। ठीक है, आर्किमिडीज प्रिंसिपल का यूज, ये भी लेटेस्ट क्वेश्चन है, 2021 का क्वेश्चन है ये। ठीक है, इस टाइप से हमें करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, question number four, question number four, water flows in a horizontal pipe in a streamline manner at an absolute pressure of 4 into 10 to power 5 Pascal and a speed of 6 meter per second. If it exists the pipe at pressure of 10 to power 5 Pascal, the speed of water at exit point, exit point पे, मतलब ये हॉरिजॉन्टल कोई पाइप है, ये हॉरिजॉन्टल, इसमें वाटर फ्लो कर रहा है, ठीक है, और प्रेशर है यहाँ एक पॉइंट पे four into ten to power five pascal और स्पीड है यहाँ six metre per second. If exist the pipe at, जहाँ जहाँ एग्जिट हो रहा है वहाँ प्रेशर है ten to power five, pressure कम हो गया ten to power five pascal, the speed of water, वहाँ स्पीड निकालनी है हमें, तो bernouilli theorem यूज कर सकते हो यहाँ पे, सेम हाइट पे है दोनों, तो P one plus half rho V one square, P two plus half rho, density तो सेम है वाटर की, V two square, P one है four into ten to power five plus half rho V one है सिक्स स्क्वायर, पी टू है हमारे पास में ten to power five half rho V two square, V two square की वैल्यू यहाँ से कैलकुलेट करनी है, डेंसिटी गिवन है, रो की वैल्यू गिवन है, रो की वैल्यू पुट कर दोगे तो twenty five point two one, two one metre per second calculate कर लेना, ठीक है, ये twenty five point two one metre per second ये आ जाएगा हमारे पास में। क्लियर है? नेक्स्ट देखो question, what is the maximum height, fifth question, what is the maximum height above the dashed line, ये डैश लाइन गिवन है, this is our dash line, what is the maximum height above the dash line attain by water stream coming out of B. ये बी है, ये, ये एक, ये एक नली सी गिवन है और यहाँ से, यहाँ से पानी बाहर आ रहा है, यहाँ से इस टाइप से, ये एक पैराबोला, पैराबोलिक ट्रेजेक्ट्री बनेगी, ठीक है, ठीक है, ये नली सी गिवन है, ये नली, ये नली यहाँ, ये डैश लाइन है और इस नली से पानी बाहर आ रहा है, तो ये इसके लिए एक सरफेस हो जाएगा, तो ये यहाँ से पैराबोलिक ट्रेजेक्ट्री बनाएगा, ठीक है।
Thin tube of water tank assembly shown in figure, assume H 10 metre, H है 10 मीटर, ये जो यहाँ से ये इसकी सरफेस है वाटर की, यहाँ वाटर फिल किया हुआ है, और ये 10 मीटर है डैश लाइन से एच, और एल 2 मीटर है। एल मतलब ये जो नली है इसकी लेंथ 2 मीटर और ये एंगल थीटा है और थीटा 30 है, तो मतलब ये जो डिस्टेंस हो जाएगी ये एल कोस 30 हो जाएगी और ये एल साइन 30, मतलब ये डिस्टेंस जो हो जाएगी एल साइन 30 हो जाएगी। ठीक है, हमें क्या निकालना है, हमें डैश लाइन से मैक्सिमम हाइट क्या होगी, देखो what is the maximum height above the dash line, मतलब मैक्सिमम हाइट तो ये होगी और यहाँ से ये तक तो ये तो हम निकाल सकते हैं क्योंकि पैराबोला, पैराबोलिक मोशन है तो ये तो एच मैक्सिमम होगा, प्लस ये एक लेंथ और ऐड हो जाएगी, तो जो मैक्सिमम हाइट होगी एच मैक्सिमम जो अटेन करेगा वो एल साइन 30 प्लस एक पैराबोलिक ट्रेजेक्टरी में ये मैक्सिमम हाइट, इसको एच प्राइम ले लो या तो एच प्राइम ले लो इसको, क्योंकि ये पैराबोलिक ट्रेजेक्टरी बनेगी ना, H prime, H prime, H prime हमें निकालना है। और पैराबोला में हमें पता है पैराबोलिक ट्रेजेक्टरी में, जो मैक्सिमम हाइट का हमारे पास में जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, V square sine square theta by two G, H prime का V square sine square theta by two G, ये फॉर्मूला होता है पैराबोलिक ट्रेजेक्टरी में मैक्सिमम हाइट का। वी हमें नहीं पता, वेलोसिटी, वेलोसिटी गिवन है क्या नहीं पता, तो वेलोसिटी हमें निकालनी पड़ेगी भाई वेलोसिटी क्या होगी। ठीक है, वेलोसिटी कैसे निकालेंगे, वेलोसिटी निकालने के लिए हमें वेलोसिटी निकालने के लिए bernouilli theorem का यूज कर लो। यहाँ वेलोसिटी क्या होगी, यहाँ वेलोसिटी लगभग जीरो है, ये इस पॉइंट पे ये रेफरेंस ले लो, रेफरेंस या तो ये ले लो या ये ले लो, ये रेफरेंस ले लेते हैं अपने, ये रेफरेंस ले लेते हैं, रेफरेंस से, रेफरेंस से ये, bernouilli theorem लगाएं तो इस पॉइंट पे प्रेशर पी नॉट ही है, half rho velocity V square, ये तो जीरो ही ले लो या वी वन स्क्वायर ले लो, यहाँ वेलोसिटी वी वन है, यहाँ वेलोसिटी वी टू ले लो, प्लस रो जी, और रेफरेंस पॉइंट से यहाँ के जो डिस्टेंस है वो है H minus, H minus L sine thirty equal to, यही है ना रो जी, ये रेफरेंस है, रेफरेंस हमने ये ले, तुम रेफरेंस ऊपर भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और इस ऑरिफिस, ये जो नली है इस पे जो प्रेशर है वो भी पी नॉट है, क्योंकि ये भी बाहर वैक्यूम में ही है, वैक्यूम नहीं एयर में है, तो हाफ रो, यहाँ वेलोसिटी वी टू स्क्वायर लिख दिया हमने, ठीक है, प्लस और ये रेफरेंस लाइन से क्रॉस कर रहा तो ये जीरो, वी वन स्क्वायर भी जीरो, क्योंकि इसकी ये एरिया बहुत ज़्यादा है तो इसकी वेलोसिटी लगभग जीरो ले लेंगे, पी नॉट से पी नॉट कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ जाएगा rho g H minus L sine thirty equal to half rho V V V two square. Rho से रो कैंसिल हो गया, ठीक है, तो वी टू स्क्वायर कितना आ गया, two g H minus L sine thirty, H minus two into ten, G की वैल्यू टेन लिख दी, एच, एच की वैल्यू है टेन माइनस एल की वैल्यू है two into sine thirty one by two. तो इसको सॉल्व कर लो, सॉल्व करके वेलोसिटी की वैल्यू आ जाएगी। वेलोसिटी की वैल्यू आएगी हमारे पास में रूट एटीन जी, जी की टर्म्स में ही लिखा दिया, रूट एटीन ही आएगा ना, हाँ नाइन ठीक है, रूट एटीन जी आ जाएगा। जी की टर्म्स में ही लिख दिया, जी को टेन मत लिखो, जी की टर्म्स में ही लिख दिया हमने, ठीक है। और वी की वैल्यू यहाँ पुट कर दो तो एच प्राइम आ जाएगा, रूट एटीन जी, तो एटीन जी और sine thirty one by two, one by four आ जाएगा, टू इंटू जी, जी से जी कैंसिल हो गया, तो one by eighteen by eight, तो नाइन बाई फोर, तो नाइन बाई फोर कितना आ जाएगा हमारे पास में, टू पॉइंट टू फाइव। ये हमारे पास में एच प्राइम आ जाएगा, तो एच मैक्सिमम कितना होगा, two point two five plus L है two into sine thirty one by two, two से टू कैंसिल, तो थ्री पॉइंट टू फाइव आंसर आ जाएगा। इस टाइप से हमें कैलकुलेट करना है। समझ में आया क्वेश्चन? थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा है, बहुत सारे फॉर्मूले यूज हुए हैं, बहुत सारे कॉन्सेप्ट यूज हुए हैं, ठीक है। कैसे भी कर सकते हो तुम, खुद ट्राई करना है इसको। कई बार देखो अपने मिस्टेक देखो यहाँ क्या करेंगे, अपने मिस्टेक ये करेंगे अपने कि अपने इस साइड को कंसिडर नहीं करेंगे, ओनली ये निकाल लेंगे। गलती ये होगी, ओनली ये निकाल के आंसर अपने टू पॉइंट टू फाइव रख देंगे, ठीक है। तो यदि ध्यान से ऑब्जर्व करो तो ये नली थोड़ी सी ऊपर है, तो पैराबोला यहाँ से ट्रेजेक्टरी बनेगी, ये पैराबोलिक ट्रेजेक्टरी, ये हाइट हमें एक्स्ट्रा कंसिडर करनी पड़ेगी, ठीक है। डैश लाइन से पूछ रहे हैं ना वो। हाँ, यदि नली यहीं से शुरू हो रही होती, ये नली पूरी नहीं होती, यहीं से शुरू हो रहा था, तो फिर ये फिर एच प्राइम डायरेक्ट निकल जाता, फिर थीटा की जरूरत नहीं थी हमें। बात समझ में आ रही है? तो इस टाइप से हमें इसको करना है क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सिक्स नंबर, ट्राई करो इसको एक बार क्वेश्चन को। A nozzle is in the shape of a truncated cone as shown in figure. The area at the wide end is 25 centimeter. Wide end जो है वो 25 सेंटीमीटर स्क्वायर है, and the narrow end has a area 1 centimeter square. Water enters the wider end, यहाँ वाटर एंटर कर रहा है।
At a rate of, rate है इसका, वेलोसिटी है 500 gram per second, mass per unit time, rate, rate given है ना 500 ग्राम पर सेकंड, मास गिवन है ग्राम में per second. The height of the nozzle is 50 centimeter and it's kept vertical with the wider end at the bottom. The magnitude of the pressure difference in kilopascal between the two end. Pressure difference निकालना, bernouilli theorem यूज कर लो, ये ले लो P1, इसको P1 ले लिया, इसको P2 ले लिया, P1 plus half rho V1 square plus rho g H1, या रेफरेंस यहाँ ले लो तो ये जीरो ले लो, ठीक है, ये जीरो ले लो, P2 plus half rho V2 square plus rho g H को 50 सेंटीमीटर ले लिया, 50 सेंटीमीटर, रेफरेंस से जो डिस्टेंस है वो 50 सेंटीमीटर है ना, 50 सेंटीमीटर लिख लिया इसको, ठीक है। प्रेशर डिफरेंस लेना है P1 minus P2, तो half rho V two square minus V one square plus rho g 50 centimetre. Velocity pressure difference निकालना, वेलोसिटी अपने उससे निकाल सकते हैं कंटिन्यूटी इक्वेशन से, A one V one A two V two, यहाँ से निकालो क्योंकि एरिया दोनों गिवन है ना, 25 और 1 है, एक की वेलोसिटी गिवन है तो दूसरे की वेलोसिटी निकल जाएगी, रेट ऑफ फ्लो, ठीक है, कंटिन्यूटी इक्वेशन का यूज करके। 1 सेंटीमीटर 25 और 5 मीटर पर सेकंड है। वेलोसिटी निकालनी है ना हमें, वेलो हमें गिवन वेलोसिटी नहीं है ना, हमें गिवन कुछ और है, हमें वेलोसिटी निकालनी पड़ेगी। हमें गिवन है rate of flow, rate of flow given है हमें, रेट गिवन है 500 ग्राम पर सेकंड, तो हमें क्या गिवन है, रो ए वी गिवन है हमें, rho A V, rho A V ये गिवन है हमें 500 ग्राम पर सेकंड, रो ए वी ग्राम मास हो गया, तो मास कितना हो गया, rho into A into distance per second है तो नीचे टाइम, तो इसको ये लिख सकते हैं rho A x by time, तो ये गिवन है 500 ग्राम पर सेकंड, ठीक है। तो ये मास हो गया, mass per unit time, mass per unit time, तो हमें वेलोसिटी निकालनी है, तो वेलोसिटी क्या होगी, 500 upon rho A, rho given है हमें water density, water density given है क्या, वाटर डेंसिटी नहीं गिवन, एक सेकंड रुको, वाटर डेंसिटी 1000 के जी लिख सकते हो, 1000 के जी पर मीटर क्यूब वो यूज़ कर सकते हो तुम, 1000 के जी पर मीटर क्यूब, और, और ए एरिया हमें गिवन है उसका एक साइड का एरिया जहाँ पे वेलोसिटी 500 है, वहाँ एरिया हमें गिवन है 25 सेंटीमीटर स्क्वायर, तो उसको मीटर स्क्वायर में बदल लो, ठीक है, तो वो भी आ जाएगा। तो वेलोसिटी यहाँ से निकल जाएगी, तो नीचे की जो वेलोसिटी 5 मीटर पर सेकंड आएगी, ये V one velocity 5 metre per second, तो ये वी वन आ जाएगी। तो इस इक्वेशन का यूज़ करके वी टू निकाल लोगे, वी टू की वैल्यू यहाँ पुट कर दोगे, प्रेशर डिफरेंस आ जाएगा, आंसर आएगा। आंसर निकालना 17.5 किलो पास्कल। आंसर निकालने की कोशिश करना, देखना क्या आएगा, ठीक है, जरूर निकालना इसका आंसर, ठीक है, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो रेट ऑफ फ्लो गिवन है तो वो दिमाग लगाना उसमें कि रेट ऑफ फ्लो का मतलब क्या है। रो ए वी गिवन है, rate of flow rho A V, we have given rho A V, velocity नहीं given, rate of flow given है, ग्राम पर सेकंड है ना, तो उसको किलोग्राम में करना है पहले, किलोग्राम पर सेकंड, ठीक है, फिर इसको सॉल्व करना तो वेलोसिटी मीटर में आ जाएगी, तो प्रेशर डिफरेंस आ जाएगा हमारे पास में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन करो, question number seven, question number seven देखो, एन इनकम्प्रेसिबल नॉन विस्कस, एक incompressible non viscous fluid is injected into a canonical pipe. ये कैनोनिकल पाइप है, this is our canonical pipe, ठीक है। At its orifice as symmetrically shown in figure, the pressure at the orifice of area A naught, इसका एरिया ए नॉट है और इस पे प्रेशर है P naught. Neglecting the effect of gravity and the assuming streamline flow, which one of the following plots correctly predicts the pressure along the cone? इसके अलोंग प्रेशर क्या होगा, यहाँ प्रेशर निकाल लो पी वन, एरिया यहाँ पे कुछ अलग है, ये डिस्टेंस निकाल लो, ये डिस्टेंस एरिया निकल जाएगा, रेडियस कितनी है, ये पाई बाय फोर एंगल है, ये डिस्टेंस मान लो एक्स है, एक्स डिस्टेंस जा रहे हैं, तो ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, कोन का एंगल लगा लो टेन पाई बाय फोर, क्या होगा टेन पाई बाय फोर होगा हमारे पास में, टेन होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर है रेडियस अपॉन बेस, बेस कितना है हमारे पास में एक्स, आर कितना आ जाएगा टेन पाई बाय फोर होता है वन, तो आर एक्स के इक्वल आ जाएगा, आर एक्स के इक्वल आ जाएगा तो एरिया पाई आर स्क्वायर, तो ये पाई एक्स स्क्वायर एरिया, तो इसका एरिया पाई एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ वेलोसिटी वी नॉट है तो वो अपने A naught V naught equal to area pi x square V, V one velocity, तो वी वन आ जाएगी A naught V naught upon pi x square, ये वेलोसिटी आ जाएगी हमारे पास में वी वन वेलोसिटी। यहाँ पे हमें तो निकालना प्रेशर, प्रेशर कैसे चेंज होगा। अब वेलोसिटी यहाँ पे कम हो रही है ज़्यादा, यहाँ कम हो रही है वेलोसिटी, तो प्रेशर की वैल्यू बढ़ेगी, ऑब्वियसली वेलोसिटी, लेकिन ऐसे नहीं है कि बहुत ज़्यादा बढ़ेगी, कम तो होगी नहीं, तो ये दोनों ऑप्शन तो हो ही नहीं सकते। वेलोसिटी प्रेशर कम तो हो ही नहीं सकता क्योंकि प्रेशर बढ़ेगा। मैंने एक, एक अभी थ्योरी में लिखवाया था तुम्हें जब अपने वेंचुरीमीटर कर रहे थे, मैंने वहाँ लिखा था जहाँ वेलोसिटी कम वहाँ प्रेशर ज़्यादा, यहाँ वेलोसिटी कम होती जाएगी, यहाँ प्रेशर लिक्विड का ज़्यादा होता जाएगा, ठीक है, वेलोसिटी कम प्रेशर ज़्यादा, तो प्रेशर ज़्यादा, तो ये दो ऑप्शन होंगे। अब इसमें से क्या ये इस टाइप से स्ट्रेट लाइन से आगे बढ़ेगा या इस टाइप से एक, एक टाइम पे जाके ये कॉन्स्टेंट हो जाएगा, ठीक है, वो हमें देखना है। तो ऑब्वियसली ये तो नहीं होगा ऑप्शन, ठीक है, वो तुम फाइंड आउट कर सकते हो, वो तुम्हें इक्वेशन निकालनी पड़ेगी bernouilli theorem से। यहाँ प्रेशर है पी नॉट प्लस यहाँ वेलोसिटी है half rho V naught square, height same ले लो, यहाँ प्रेशर है P one half rho V one square, तो प्रेशर निकाल लो P one P naught half rho V naught square minus V one square, A naught square V naught square pi pi square x की पावर फोर, ठीक है, तो P naught plus half rho तो one minus A naught square pi square x की पावर फोर, तो वी नॉट स्क्वायर, तो ये हमारे पास में प्रेशर होगा। तो स्ट्रेट लाइन तो नहीं होगा, स्ट्रेट लाइन तो नहीं दिख रहा, ये एक्स पे डिपेंडेंस जो है, ठीक है। और एक वैल्यू ऐसी होगी यदि जहाँ पे ये प्रेशर पी नॉट के इक्वल होगा, वो एक्स निकाल सकते हैं अपने, उस एक्स पे वो एक्स नॉट हो जाएगा हमारे पास में, X naught distance, X naught distance क्या होगी जहाँ पे ये प्रेशर पी नॉट के इक्वल हो, तो वो ये मतलब A naught square pi square x की पावर फोर यदि वन के इक्वल हो, तो मतलब x equal to x की power four equal to A naught upon pi का होल स्क्वायर, ठीक है। तो रूट ले लिया तो ये x square A naught upon pi, तो एक्स एक्स नॉट आ गया root A naught upon pi, यहाँ से ये शुरू होगा एक्स नॉट से और उसके बाद में ये बढ़ेगा क्योंकि ये क्वांटिटी हमारे पास में पॉजिटिव एरिया, क्योंकि ये एरिया बढ़ रहा है, पाई स्क्वायर एक्स की power four is greater than A naught square, क्योंकि एरिया बढ़ रहा है, तो ये क्वांटिटी वन से कम है, ये क्वांटिटी वन से कम है तो ये एरिया ये पॉजिटिव आएगा, तो ये पॉजिटिव आएगा तो प्रेशर ये बढ़ेगा। इस टाइप से तो नहीं बढ़ेगा, ये इस टाइप से बढ़ेगा। इस फॉर्मूले से देख सकते हो तुम, इसका ग्राफ बनाएंगे तो इस टाइप से इंक्रीज होगा, डिक्रीज तो होगा नहीं, इंक्रीज होगा। और x की लार्ज वैल्यू के लिए कांस्टेंट हो जाएगा, x की लार्ज वैल्यू के लिए एक हाई, एक x की लार्ज वैल्यू के लिए ये एरिया बहुत ज़्यादा लार्ज हो जाएगा, ये स्मॉल हो जाएगा, तो half rho V naught square आ जाएगा ये। तो ये जो टर्म होगी ना हमारे पास में, ये लगातार नहीं बढ़ेगा, ये होगी पी नॉट, ये एक्स्ट्रा टर्म आ जाएगी half rho V naught square, ये तो लगातार ही बढ़ रहा है, देखो ये लगा एक कांस्टेंट हो गया half rho V naught square x लॉल बहुत लार्ज एरिया पे, ठीक है। तो इस टाइप से देख सकते हो, प्रेडिक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट देखो हमारे पास में, a syringe is use to exact exert 1.5 atmospheric pressure. 1.5 एक सिरिंज यूज की जाती है जो 1.5 मीटर 1.5 एटमॉस्फेरिक प्रेशर एग्जर्ट करती है to the release water horizontally. The speed of water immediately after ejection is, speed of water हमें बतानी है आफ्टर, इमीडिएटली आफ्टर इजेक्शन। ये एक सिरिंज है हॉरिजॉन्टली, इसका प्रेशर गिवन है 1.5 एटीएम, तो हमें इसकी वेलोसिटी बतानी है सिरिंज जो वाटर रिलीज होगा, what is the velocity of this water. 1 atmospheric pressure is equal to ten to power five pascal, density of water is given, तो हमें निकालना है, वेलोसिटी निकालनी है वाटर की, ठीक है। कैसे निकालेंगे? A syringe is used to exert 1.5 atmospheric pressure to release water horizontally. Speed of water immediately after ejection is, ठीक है। यहाँ इसकी जो वेलोसिटी है, हमें कोई और वेलोसिटी गिवन है क्या? हमें कोई और वेलोसिटी भी नहीं गिवन, तो इनिशियल वेलोसिटी जीरो ले लेंगे अपने, ठीक है। ओनली प्रेशर गिवन है हमें, क्या आपने वो यूज़ कर सकते हैं? एरिया नहीं गिवन तो अपने वो तो कंटिन्यूटी इक्वेशन यूज़ नहीं कर सकते। प्रेशर गिवन है एक वन एटमॉस्फेरिक, क्योंकि बाद में वाटर है वो एयर में चला जाएगा, ठीक है। तो और जब सीरिंज में था तो यहाँ पे इसका प्रेशर लग रहा था 1.5 एटीएम, यहाँ प्रेशर था 1.5 एटीएम। जब सीरिंज से बाहर निकलेगा तो P naught pressure, height same है, तो bernouilli theorem लगाओ 1.5 एटीएम, और यहाँ वेलोसिटी, यहाँ वेलोसिटी मान लो जीरो वेलोसिटी है, प्रेशर यहाँ पे जीरो वेलोसिटी मान लेते हैं, वेलोसिटी यहीं से स्टार्ट होगी, वी वन स्क्वायर और P naught half rho V two square, तो यहाँ वेलोसिटी जीरो ही ले लो, तो zero point five A T M difference ले लो प्रेशर का, इंटू टू बाय रो, इसका रूट ले लो, ये रॉकेट रिपल्शन वाला ही केस हो गया। तो zero point five A T M, zero point five into ten to power three, ten to power five pascal में, into two by rho ten to power three, तो ये सौ आ गया, सौ, सौ into zero point five upon into two, ये आ जाएगा हमारे पास में दस नीचे चला गया, दस से एक दस कैंसिल हो गया, पाँच दूनी दस, दस सौ, तो दस आ जाएगा ये, दस मीटर पर सेकेंड, दस मीटर पर सेकेंड। तो इस टाइप से कर लेंगे इसको, ठीक है। नेक्स्ट देखो, a ball of mass m is, एक बॉल है of mass m is falling freely under gravity, एक बॉल है फ्रीली फॉल कर रही है of mass m through a viscous medium, एक विस्कस मीडियम है हमारे पास में, in which the drag force is proportional to instantaneous, जो ड्रैग फोर्स होगा वो प्रोपोर्शनल होगा इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी के। Ball neglecting the buoyancy force, जो बॉयंसी फोर्स मतलब जो अपथ्रस्ट फोर्स है उसको नेग्लेक्ट कर देना है of the medium. Which one of the following figure best describe the variation of v as a function of time. तो ये जो फोर्स है, एक नीचे फोर्स लग रहा है एमजी, और ये किसके प्रोपोर्शनल है हमारे पास में, ये इस वेलोसिटी के प्रोपोर्शनल है। एमजी जो फोर्स है ऊपर, विस्कस फोर्स ऊपर की डायरेक्शन में लग रहा है। क्या निकालना है, neglecting the buoyancy force of the which one of the following figure best describe the variation of v as a function of time. Velocity time के साथ में कैसे चेंज होगी। नीचे एक mg फोर्स लग रहा है और, और फोर्स जो है हमारे पास में ऊपर जो फोर्स लग रहा है वो, और दोनों फोर्स यदि अपने बैलेंस करें, करने की कोशिश करें तो ये होगा हमारे पास में m d v by d t, proportionality constant alpha ले लेते हैं, अल्फा we, तो d v by v alpha d t m, alpha by m ही लिख दो, एम इधर से चला गया, log v alpha by m t, तो वी आ गया ई की power alpha by m t plus c. तो एक्सपोनेंशियली इंक्रीज होगी वेलोसिटी और एक टाइम पे जाके कांस्टेंट हो सकती है इस फोर्स की वजह से, terminal velocity आ सकती है एक टाइम पे जाके। तो एक्सपोनेंशियली कौन सा होगा हमारे पास में, सी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। एक्सपोनेंशियल का यही होता है ना ग्राफ, सी ऑप्शन मेरे हिसाब से सी ऑप्शन आएगा, और तो कोई और तो कुछ हो नहीं सकता इसमें। नीचे एक फोर्स लग रहा है M, M D V by D T, ठीक है, नीचे का फोर्स है, और ऊपर का जो फोर्स है माइनस अल्फा वी, और नेट फोर्स यदि जीरो करें तो वेलोसिटी कांस्टेंट होगी। नेट फोर्स अपने इक्वेट कर दिया हमने तो वेलोसिटी terminal velocity हो जाएगी, वो तो कांस्टेंट वेलोसिटी हो जाएगी, पर इक्वेट होंगे नहीं ये। और जो हमारे पास में एक second, freely under gravity through a viscous medium in which drag force is proportional to instantaneous velocity, ठीक है, buoyancy force of the medium उसको नेग्लेक्ट करना है, which one of following best velocity as a function, यही होगा मेरे हिसाब से, और तो कुछ नहीं कर सकते इसमें। यदि अपने mass M d V by d T में से अल्फ़ा वी माइनस करके, माइनस क्यों करेंगे अपने, ठीक है, इक्वेट ही कर सकते हैं, ठीक है, टाइम के साथ हमें, हाँ ठीक है, ऐसे ही होगा, यही होगा, ई की power alpha by M T plus C, C option correct option होगा, ठीक है, यही होगा मेरे हिसाब से। बाकी तुम बताना यदि तुम्हें कुछ और लग रहा है तो मेरे, मेरे अकॉर्डिंग 99% मैं श्योर हूँ यही होगा, क्योंकि ये तो हो ही नहीं सकता, कॉन्स्टेंट प्रोपोर्शनल तो टी तो है ही नहीं, और ये एक्सपोनेंशियल का ग्राफ नहीं होता, एक्सपोनेंशियल का सिर्फ यही ग्राफ होता है ना, एक्सपोनेंशियल ई की पावर टी, यही ग्राफ होता है, ठीक है, यही होगा हमारे पास। क्लियर है? तो ये क्वेश्चन है हमारे पास में fluid mechanics के, और आई थिंक लास्ट क्वेश्चन यही है, हाँ। और बाकी क्वेश्चन तुम कर लेना जो भी हो, और क्वेश्चन ये iit jam के क्वेश्चन है, ठीक है सभी, और जो मैंने फॉर्मूले लिखवाए हैं वो सारे फॉर्मूले याद कर लेना। बाकी हो सके तो कुछ और क्वेश्चन जो तुमने पहले प्रैक्टिस किए हो तैयारी में तब कर लेना, अदरवाइज करने की जरूरत नहीं है, बाकी इनफ है, क्योंकि फॉर्मूले दोबारा से रिवाइज कर लेना जो भी मैंने लिखवाए हैं, ठीक है। नेक्स्ट अपने एक टॉपिक मैकेनिक्स का रह गया, रिजिड बॉडी और मोमेंट ऑफ इनर्शिया, वो डिस्कस करेंगे और अपने मॉडर्न फिजिक्स स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं next session, bye bye, take care.